हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। मैं स्वदेश कुमार अग्रवाल, टीम साइंस, एक बार आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे इस HARYANA DTSE के साइंस के सॉल्यूशन में। डियर स्टूडेंट्स, आई होप कि आपका जो एग्ज़ाम है वो बहुत अच्छा गया होगा और आप एक अच्छा स्कोर एक्सपेक्ट कर रहे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, अब मैं आपका ज़्यादा वक्त ना लेते हुए इस साइंस के पार्ट के सॉल्यूशन जो है वो करना आरंभ करता हूं बच्चों। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो किस क्वेश्चन के ऊपर है, किस कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड है, आइए पढ़ते हैं बच्चों। Rocket works on the principle. तो जो रॉकेट है बच्चों वो किस प्रिंसिपल पर वर्क करता है? वो हमारे न्यूटन के सेकंड प्रिंसिपल पर वर्क करता है, यानी मोमेंटम कंजर्वेशन पर वर्क करता है। यानी अगर एक्सटर्नल फोर्स किसी बॉडी पर जीरो हो तो उसका मोमेंटम क्या रहता है, कंजर्व्ड रहता है। तो हमारा जो रॉकेट है बच्चों वो किस पर डिपेंड करता है, मोमेंटम कंजर्वेशन पर डिपेंड करता है, है ना, मोमेंटम कंजर्वेशन पर डिपेंड करता है। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि हमारा जो ऑप्शन है वो थर्ड ऑप्शन जो है वो एकदम करेक्ट होगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन ही हमारे पास में है, when we change feeble sound to loud sound we increase increase its. तो बच्चों फीबल मतलब अगर हमें साउंड की लाउडनेस को इंक्रीज करना है, आवाज को क्या करना है, हमें तेज करना है। अगर हमें किसी साउंड की आवाज को तेज करना है तो हम कैसे कर सकते हैं, उस साउंड की आवाज को तेज करने के लिए हम क्या करेंगे, उसकी लाउडनेस बढ़ाने के लिए हम उसका एम्पलीट्यूड बढ़ा देंगे, ठीक है ना, क्योंकि एम्पलीट्यूड बढ़ेगा इसका मतलब है इंटेंसिटी बढ़ेगी और साउंड जो है वो काफी तेज हो जाएगा। ओके, तो इसका ऑप्शन हमारे पास कौन सा आ जाएगा बच्चों, सेकंड ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है, चलें आगे। इसके बाद देखते हैं बच्चों हम question number three. Question number three क्या है, which one of the following is not the unit of energy. Energy की यूनिट कौन सी नहीं है? जूल एक एनर्जी की यूनिट है, newton into metre, force into displacement, ये भी वर्क या एनर्जी की यूनिट है। किलोवाट, बच्चों किलोवाट यूनिट होती है पावर की, ठीक है ना, तो पावर की यूनिट है किलोवाट, यानी ये एनर्जी की यूनिट नहीं है, ये एनर्जी पर यूनिट टाइम की यूनिट है। तो इसका मतलब है किलोवाट हमारी एनर्जी की यूनिट नहीं, किलोवाट और ये भी हमारे पास में जिसको हम यूनिट कहते हैं, है ना, बिजली के घरों के अंदर जब हमारे बिजली के बिल आते हैं तो यूनिट्स में आते हैं ना, किलोवाट आवर, तो ये भी एनर्जी की यूनिट है। ठीक है, तो इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन। आगे चले, आगे देखते हैं बच्चों question number four, when a body falls freely towards the earth then its total energy. तो बच्चों जब किसी बॉडी को हम ऊपर से नीचे गिराते हैं तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी धीरे धीरे क्या करती है बच्चों, डिक्रीज होती है, और उसकी काइनेटिक एनर्जी धीरे धीरे इंक्रीज हो जाती है। पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज डिक्रीज होती है और काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाती है, इंक्रीज। और जो हमारी टोटल एनर्जी होती है बच्चों वो होती है sum of potential energy plus kinetic energy. इसका मतलब है अगर पोटेंशियल एनर्जी नीचे आने पर डिक्रीज हो रही है, काइनेटिक एनर्जी बढ़ रही है, तो इन दोनों का जो सम रहता है बच्चों वो हमेशा क्या बना रहता है, कांस्टेंट बना रहता है। इसलिए हम कहेंगे कि अगर कोई बॉडी नीचे आती है या नीचे से ऊपर जाती है तो इन दोनों का sum, potential plus kinetic energy का सम यानी total energy always remain constant, always क्या रहती है, वो कांस्टेंट रहती है। ठीक है बच्चों, चलें आगे। तो इसका ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा जो है वो सही सॉल्यूशन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं बच्चों। The weight of a body at the centre of the earth is, तो अर्थ के सेंटर पर किसी बॉडी का वेट क्या होता है? तो बच्चों अर्थ का जो सेंटर होता है उस पे किसी भी बॉडी का जो वेट होता है वो हो जाता है जीरो। हमारे पास में एक फॉर्मूला भी होता है कि अगर हम अर्थ की सरफेस से सेंटर की तरफ आए, अगर हम अर्थ की सरफेस से, ये अर्थ की सरफेस है, इससे अगर हम सेंटर की तरफ आए, ये अर्थ का सेंटर है, तो मान लो अगर हम डी डेप्थ पर आ रहे हैं, आर इसकी रेडियस है अर्थ की, तो हमारे पास में बच्चों जो जी की वैल्यू होती है, यानी जो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन की वैल्यू होती है, वो होती है सरफेस के ऊपर gravitational acceleration one minus D by R. तो अगर हम ये कहें कि हम अर्थ के सेंटर के ऊपर रखा हुआ है हमने अपने आप को, अर्थ के सेंटर पर रखने का मतलब क्या होगा कि हमने डी की वैल्यू क्या रखी हुई है, आर, क्योंकि यहाँ से हम काउंटिंग शुरू करते हैं, जैसे जैसे हम नीचे आ रहे हैं वैसे वैसे हमारे पास डी की वैल्यू बढ़ती जा रही है। तो जब हम सेंटर पर पहुंचेंगे तो डी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आर। जैसे ही मैं यहाँ पर इसको आर रखूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, one minus R by R, correct. तो ये कितना हो गया, one, one minus one is zero. तो जी डैश कितना हो जाएगा बच्चों, जीरो। जी डैश अगर जीरो है तो वेट यानी एम इंटू जी डैश ये भी क्या होगा, जीरो। तो हमें वेट कितना मिलता है, जीरो। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, फर्स्ट ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं। Sixth, the atmosphere is held to the earth by. देखिए बच्चों अर्थ के ऊपर जो एटमॉस्फेयर है, जो गैसेस हैं इतनी सारी है ना, डस्ट पार्टिकल्स हैं, वो किसके कारण है, ग्रेविटी के कारण। क्योंकि ग्रेविटी के कारण ये जितनी भी चीजें हैं वो क्या बनी रहती हैं, वो जितनी भी चीजें हैं वो सारी की सारी अर्थ के ऊपर बनी रहती हैं। ग्रेविटी के कारण एक पूरे एटमॉस्फेयर का जो है वो निर्माण करती हैं, सारी की सारी गैसेस अर्थ के आसपास रहती हैं। तो इसका जो कारण होगा अर्थ के पूरे एटमॉस्फेयर का वो हो जाएगा ग्रेविटी, यानी फर्स्ट ऑप्शन। ठीक है, चले आगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन क्या है हमारे पास में, region of weightlessness in the satellite. किसी भी सैटेलाइट के अंदर वेटलेसनेस का रीजन क्या है? तो बच्चों कोई भी अर्थ के चारों तरफ जो सैटेलाइट घूमता है, ये हमारे पास अर्थ है, यहाँ पर अगर मान लीजिए हमारा कोई सैटेलाइट है, ये हमारे पास अर्थ है, तो ये जो सैटेलाइट होता है बच्चों, इसके ऊपर जो नेट फोर्स होता है बच्चों वो जीरो हो जाता है। इसके अंदर कोई भी बॉडी रखी है उसके ऊपर नेट फोर्स क्या हो जाता है, जीरो, यानी उसकी नॉर्मल रिएक्शन जो होती है वो ग्रेविटेशनल फोर्स को क्या कर देती है, बैलेंस कर देती है। तो हम कह सकते हैं कि जो नॉर्मल रिएक्शन है वो उसकी हो जाती है जीरो। तो नॉर्मल रिएक्शन जीरो हो जाने के कारण क्या होता है कि जो भी इसकी, अ, बॉडी और, बॉडी और इसकी जो सरफेस होती है सैटेलाइट की, उनके बीच में कांटेक्ट हट जाता है। कांटेक्ट हट जाने के कारण वो वेटलेसनेस फील करता है। तो हम इसके लिए कह सकते हैं कि zero reaction force by the satellite surface, क्योंकि कांटेक्ट ही हट गया तो नॉर्मल रिएक्शन हट गई, नॉर्मल रिएक्शन हट गई तो उसको जीरो कॉन्टैक्ट फोर्स फील होगा। इसका मतलब है जीरो रिएक्शन फोर्स फील होगा। तो इसका हमारे पास में जो करेक्ट ऑप्शन होगा बच्चों वो होगा जीरो रिएक्शन फोर्स, ठीक है ना। ओके, चलें आगे, चलिए आगे चलते हैं। Question number 8, which one of the following is the one dimensional motion. One dimensional motion का मतलब होता है एक डायरेक्शन में मोशन, है ना। तो अगर हम कहें लैंडिंग ऑफ एयरक्राफ्ट, अगर कोई प्लेन उतरता है बच्चों तो क्या ये वन डायमेंशनल मोशन है क्या? नहीं, ये वन डायमेंशनल मोशन नहीं है, ठीक है। Earth revolving around the sun, अगर अर्थ सन के चारों तरफ चक्कर लगा रही है तो क्या ये वन डायमेंशनल मोशन है? बिल्कुल भी नहीं है, एक सर्कुलर पाथ है, ठीक है ना। Motion of the wheel of a moving train, wheel का जो मोशन है बच्चों वो भी सर्कुलर मोशन है, ठीक है ना, तो वो भी वन डायमेंशनल मोशन नहीं है। इसके बाद आता है train running on a straight track, straight track के ऊपर अगर कोई ट्रेन चल रही है तो उसका जो मोशन होगा बच्चों वो कैसा होगा, वन डायमेंशनल मोशन, क्योंकि स्ट्रेट ट्रैक का मतलब वो ट्रेन जो है वो सीधी सीधी आगे बढ़ रही है, ठीक है। आगे चले, आगे चलते हैं बच्चों, इसका फोर्थ ऑप्शन लगा देते हैं और हम आगे चलते हैं, ठीक है। इसके बाद जो हमारे पास में नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में क्या है कि slope of velocity time graph gives, velocity और टाइम ग्राफ जो है, वीटी ग्राफ जो है उसकी जो स्लोप है वो हमें क्या बताती है। तो बच्चों याद रखिए वीटी ग्राफ जो होता है उसकी जो स्लोप है वो हमें बताती है एक्सेलरेशन। क्या बताती है? एक्सेलरेशन। और इसके अंदर का जो एरिया होता है, area under the graph, area under VT graph, ये हमें बताता है बच्चों डिस्प्लेसमेंट। मतलब जैसे अगर ये हमारे पास कोई वीटी ग्राफ है तो इसकी स्लोप, स्लोप का मतलब इसका टेन थीटा, ये तो हमें क्या बताएगा एक्सेलरेशन, और इसका एरिया अंडर द ग्राफ यानी ये टाइम एक्सिस के साथ में जो एरिया इसने, अ, जो है घेर रखा है वो हमें बताएगा डिस्प्लेसमेंट। क्या बताएगा ये? डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, ये याद रखना है। तो इसका आंसर हमारे पास में क्या आ जाएगा बच्चों, थर्ड ऑप्शन, ठीक है। ओके, चलिए आगे।
ओके, इसके बाद हम आ जाते हैं बच्चों टेंथ क्वेश्चन पे, which one of the following figures represent the uniform motion. Uniform motion का मतलब होता है बच्चों कि किसी भी बॉडी की वेलोसिटी का कांस्टेंट होना, किसी भी बॉडी की वेलोसिटी का कांस्टेंट होना। अब बच्चों ये जो हमें ग्राफ दे रखे हैं सारे distance time, distance time graph दे रखे हैं, डिस्टेंस टाइम ग्राफ दे रखे हैं, इसका मतलब है कि जो एस टी ग्राफ की स्लोप है, डिस्टेंस टाइम ग्राफ की जो स्लोप है वो हमें क्या बताती है, वेलोसिटी। और हम जानते हैं कि अगर मेरे को कोई स्ट्रेट लाइन दे रखी है तो स्ट्रेट लाइन की जो स्लोप है वो हमेशा क्या रहती है, कांस्टेंट, ठीक है ना। स्ट्रेट लाइन की स्लोप हमेशा क्या रहती है, कांस्टेंट। ये एक स्ट्रेट लाइन है, है ना, ये इसका टेन थीटा वो मुझे क्या बताएगा, वेलोसिटी। और क्योंकि ये एक स्ट्रेट लाइन है इसलिए ये वेलोसिटी क्या रहेगी, कांस्टेंट। और हम कह रहे हैं यूनिफॉर्म मोशन का मतलब भी क्या होता है, यूनिफॉर्म मोशन का मतलब होता है वेलोसिटी का कांस्टेंट होना। इसका मतलब हमारा पहला ही ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि ये दोनों तो कर्व्ड ग्राफ हैं। कर्व्ड ग्राफ का मतलब क्या होगा कि स्लोप कांस्टेंट नहीं है, यानी वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं है। और ये वाला जो ग्राफ है बच्चों ये एक स्ट्रेट लाइन है, लेकिन यहाँ पर अगर हम ध्यान से देखें तो इसकी जो स्लोप है वो कितनी है, जीरो, यानी इसकी वेलोसिटी कितनी है, जीरो। हम ये जीरो वेलोसिटी के लिए नहीं कह रहे हैं यूनिफॉर्म मोशन, हम कह रहे हैं कांस्टेंट वेलोसिटी के लिए। तो कांस्टेंट वेलोसिटी किसमें आ रही है, फर्स्ट ऑप्शन में। तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा बच्चों, करेक्ट इसका सॉल्यूशन हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं बच्चों, eleventh number. A particle moves along a semicircle of radius 10 meter in 5 seconds, the average velocity of the particle. एक पार्टिकल है बच्चों, वो एक सेमी सर्कल के अंदर घूम रहा है, 10 मीटर उसकी रेडियस है, 5 सेकंड में घूम जाता है, तो उसका एवरेज वेलोसिटी क्या होगी, ठीक है। तो देखते हैं एवरेज वेलोसिटी क्या होगी। ये एक सेमी सर्कल है, ठीक है, इसकी रेडियस कितनी है बच्चों, 10 मीटर है, ओके। अब जैसा कि हमें दे रखा है कि इसको यहां से यहां तक आने में कितना टाइम लगता है, इसको टाइम लगता है 5 सेकेंड, ठीक है। अब इसका डिस्प्लेसमेंट देखिए, ये पार्टिकल कहां से स्टार्ट हुआ, इस पॉइंट से, जाना कहां है इसको, इस पॉइंट पर, तो डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, डिस्प्लेसमेंट मतलब ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, ठीक है ना, ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कितनी हुई, तो 10 ये और 10 ये, टोटल कितनी हो गई, 20 मीटर, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट वेलोसिटी किसके बराबर होगी, average velocity, total displacement upon total time. Total displacement कितना है, 10 प्लस 10 कितना हो गया, 20, और कितना टाइम लगा इसको ऐसा करने में, 5, तो ये 4 मीटर पर सेकेंड इसका जो है वो सॉल्यूशन आ जाएगा, ठीक है। 4 मीटर पर सेकेंड क्या आ जाएगा, इसका सॉल्यूशन आ जाएगा, करेक्ट। चलें आगे, चलिए आगे चलते हैं बच्चों।
Next is question number 12, a man pushes a wall and fails to displace it, he does. अगर मान लो कोई मैन किसी वॉल के ऊपर फोर्स लगाता है और उसको डिस्प्लेस नहीं कर पाता है तो कितना वर्क डन होगा? तो बच्चों जो वर्क डन होता है वो होता है एफ एस कोस थीटा, यानी फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट इनटू उन फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच में एंगल का कोस थीटा। अब हमको कह रहे हैं कि जो वॉल है वो तो डिस्प्लेस ही नहीं हुई है, जो मैन है वो, अ, वॉल को डिस्प्लेस ही नहीं कर पाया, यानी हमारा जो डिस्प्लेसमेंट है वो कितना है, जीरो। तो वर्क डन भी कितना होगा, जीरो होगा। वर्क डन भी कितना होगा, जीरो होगा। तो इसका मतलब है नो वर्क एट ऑल, ठीक है ना, किसी भी टाइप का कोई भी वर्क डन वो मैन नहीं कर पाता। ओके, आगे चलें। Next question is an object of mass 2 kg sliding with a constant velocity of 4 meter per second on a frictionless horizontal table. The force required to keep the object moving with the same velocity. एक तो बच्चों जो हमारे पास में ऑब्जेक्ट है वो एक फ्रिक्शनलेस सरफेस के ऊपर चल रहा है, कितनी स्पीड से चल रहा है, 4 मीटर पर सेकंड से चल रहा है। तो बच्चों अगर ये फ्रिक्शनलेस सरफेस है, अगर इसके बीच में स्मूथ सरफेस है, तो इसको रोकने वाला कौन है? जब कोई फ्रिक्शन लग ही नहीं रहा, कोई ऐसा फोर्स नहीं लग रहा जो इसके मोशन को रजिस्ट कर सके, तो ये तो 4 मीटर पर सेकंड से मूवमेंट करता जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि इसको रोकने वाला कौन है, इसकी स्पीड को कम करने वाला कौन है? कोई रजिस्टिंग फोर्स होता, जैसे फ्रिक्शन फोर्स होता या कोई और एयर फ्रिक्शन होता तो ये रुक जाता, लेकिन यहाँ तो कोई फोर्स लग ही नहीं रहा है। हमें कहा है कि ये फ्रिक्शनलेस सरफेस है, फ्रिक्शनलेस सरफेस है, इसका मतलब है अगर ये 4 मीटर पर सेकंड से चल रहा है तो it continue to move with 4 per second. इसको रोकने में कोई भी फोर्स काम नहीं कर रहा है, कोई भी फोर्स काम नहीं कर रहा है। इसका मतलब है कि हमने जो फोर्स लगा रखा है वो कोई फोर्स 0 न्यूटन लगा रखा है, ठीक है ना, there is no acceleration needed, क्योंकि वो सेम कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा है। ओके, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, 0 newton. Next, in case of negative work done the angle between the force and displacement. बच्चों मैंने अभी अभी आपको बताया जो वर्क डन होता है वो क्या होता है, एफ एस कॉस थीटा। अगर मेरे को वर्क डन नेगेटिव चाहिए तो कॉस थीटा की जो वैल्यू होगी, कॉस थीटा की बच्चों जो वैल्यू होगी वो क्या चाहिए मुझे, माइनस वन, तभी तो ये W is equal to क्या आएगा, अगर कॉस थीटा को माइनस वन रख दूँगा तो W कितना आ जाएगा, minus into F into S आ जाएगा। और कॉस थीटा माइनस एक कब होता है, जब थीटा की वैल्यू कितनी हो, 180 डिग्री, ठीक है। तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा बच्चों, नेगेटिव वर्क डन के लिए फोर्थ ऑप्शन 180 डिग्री, ठीक है। आगे बढ़े।
नेक्स्ट क्वेश्चन इज बच्चों, a particle is moving in a circular path of radius r, the displacement after the half a circle would be. तो इसका डिस्प्लेसमेंट कितना होगा? ऐसा ही एक क्वेश्चन बच्चों अभी अभी हमने किया था। एक सेमी सर्कुलर पाथ, एक हाफ सर्कल के ऊपर ये मूवमेंट कर रहा है। सपोज ए से बी पॉइंट पर जाता है, डिस्प्लेसमेंट होता है shortest distance between these two points, shortest distance between these two points, ये इसकी है रेडियस, तो ये इसका बन जाएगा डायामीटर। डायामीटर का मतलब टोटल कितना हो गया टू आर, यानी हमारा जो डिस्प्लेसमेंट है ए से बी का वो कितना हो जाएगा टू आर, यानी थर्ड ऑप्शन जो है इसका करेक्ट सॉल्यूशन बन जाएगा। ठीक है, चलें आगे। इसके बाद देखते हैं बच्चों, from the graph V T it can be inferred that the object is. तो ये ऑब्जेक्ट कौन सा होगा इस ग्राफ से कैसे पता लगेगा? जैसा कि हम देख सकते हैं टाइम बढ़ता जा रहा है लेकिन वेलोसिटी क्या है, कांस्टेंट है। टाइम बढ़ता जा रहा है लेकिन वेलोसिटी क्या है, कांस्टेंट है। इसका मतलब है वेलोसिटी इज कांस्टेंट। इसके अलावा भी हम इसको पहचान सकते हैं बच्चों, वीटी ग्राफ की जो स्लोप होती है वो मुझे बताती है एक्सेलरेशन, और हम देख सकते हैं ये इस टी एक्सिस के पैरेलल है, यानी इसकी जो स्लोप है वो क्या है, जीरो है, यानी एक्सेलरेशन क्या है, जीरो है। एक्सेलरेशन जीरो का मतलब क्या होता है, वेलोसिटी कांस्टेंट है, और वेलोसिटी जब कांस्टेंट होती है उसको हम कहते हैं यूनिफॉर्म मोशन। उसको हम क्या कहते हैं, यूनिफॉर्म मोशन। तो ये मोशन कैसा है बच्चों, यूनिफॉर्म मोशन है, ठीक है ना। कैसा मोशन है, यूनिफॉर्म मोशन, यानी कांस्टेंट वेलोसिटी से वो पार्टिकल मूव कर रहा है। ठीक है, तो ये थे बच्चों आपके साइंस के फिजिक्स पार्ट के solution. Okay, thank you.
Hello everyone, myself Kavita Rajpurohit, team CLC. Today we will discuss about DTSE exam HARYANA. देखिए, हम यहाँ पे केमिस्ट्री का पार्ट देखेंगे और केमिस्ट्री जो क्वेश्चंस हैं वो सेवनटीन्थ नंबर से स्टार्ट हो रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर 17 देखिए, the SI unit of temperature is. यहाँ पे एसआई यूनिट पूछी गई है बच्चों, तो आप लोगों को एसआई यूनिट पता है कि टेम्परेचर की एसआई यूनिट जो होती है वो केल्विन होती है, यानी यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो बच्चों देखिए, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है eighteenth number question, which of the following element has the Latin name natrium, यानी निम्न में से किस तत्व का लैटिन नेम नेट्रियम है। तो हम जानते हैं कि जो सोडियम होता है बच्चों, अगर हम सोडियम की बात करें तो सोडियम का सिंबल अगर हम देखें तो इस प्रकार का होता है। एक्चुअल में जो सोडियम है उसका लैटिन नेम बच्चों क्या होता है, नेट्रियम होता है। यानी यहाँ पे सिंपल सा आंसर है कि नेट्रियम जो लैटिन नेम है वो सोडियम को रिफर करता है, यानी यहाँ पे ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की नंबर क्वेश्चन की तरफ। देखिए नाइनटीन्थ नंबर क्वेश्चन है, the mass of an electron The mass of an electron is, बच्चों बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, mass of an electron is. हम जानते हैं कि अगर हम इलेक्ट्रॉन के मास की बात करें तो वो होता है 9.1 point one into ten to the power minus thirty one. बच्चों यूनिट याद रखिएगा, अगर हम यहाँ पे 9.1 point one into ten to the power minus thirty one लिख रहे हैं तो आपको यहाँ पे किलोग्राम को याद रखना पड़ेगा, यानी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा 9.1 point one into ten to the power minus thirty one kilogram, यानी फर्स्ट ऑप्शन क्या हो गया यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अब हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है हमारे पास, number of electrons present in sodium, यानी सोडियम के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो अभी अभी हमने देखा सोडियम, तो सबसे पहले सोडियम का हमें एटॉमिक नंबर पता होना चाहिए कितना होता है, इलेवन। अब ये इलेवन इलेक्ट्रॉनिक नंबर है तो ये प्रोटॉन को डिनोट करेगा, तो प्रोटॉन कितने हो गए इलेवन, और जितने प्रोटॉन हो गए उतने यहाँ पे क्या होंगे इलेक्ट्रॉन, यानी कितने इलेक्ट्रॉन हो गए बच्चों इलेवन इलेक्ट्रॉन हो गए, यानी यहाँ पे सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। I hope आप लोगों को सारे के सारे क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे। देखिएगा 21 नंबर क्वेश्चन देखिए, the symbol of mercury is, यानी मरकरी का सिंबल इनमें से कौन सा है। देखिएगा तो हम देखते हैं कि मरकरी का जो सिंबल होता है बच्चों वो क्या होता है, एच जी होता है, यानी यहाँ पे ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या हो जाएगा बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ये तो टंगस्टन का सिंबल हो गया, ये क्रोमियम हो गया, ये मैग्नीशियम हो गया, लेकिन हमारे पास एच जी क्या हो गया मरकरी हो गया, यानी ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या हो जाएगा बच्चों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आप लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन 22 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, the number of moles present in 18 gram of water will be. देखिएगा अगर हम मोल की बात करें तो मोल हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, मान लो हमारे पास गिवन ग्राम है 18 ग्राम, तो हम क्या लिखेंगे 18 ग्राम, ये तो हो गया गिवन जो भी हमारे पास ग्राम में अमाउंट थी। डिवाइड करना है हमें मॉलिक्यूलर मास से, तो बच्चों एच टू ओ की बात कर रहे हैं, वाटर की बात कर रहे हैं, तो हम जानते हैं कि जो वाटर का मॉलिक्यूलर मास होता है वो कितना होता है 18 ग्राम पर मोल, 18 ग्राम पर मोल। तो हम यहाँ पे लिखेंगे, ये तो हमारे पास 18 ग्राम गिवन है और डिवाइडेड बाय 18 ग्राम पर मोल, तो ग्राम से ग्राम भी कट जाएगा और 18 से 18 कट गया, तो हमारे पास आंसर क्या आया 1, और ये मोल ऊपर की साइड जाएगा तो यूनिट भी क्या आ गई हमारे पास मोल, यानी फाइनली 1 मोल हमारे पास क्या आ जाएगा आंसर आ जाएगा। बहुत ही अच्छा और बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, सिंपल क्वेश्चन था। I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। 23 नंबर क्वेश्चन आप लोग देखिए, which is the least energetic state, यानी इनमें से कौन सी एक ऐसी स्टेट है जो लीस्ट एनर्जेटिक है। हमारे पास देखिए स्टेट लिखी हुई है सॉलिड, फिर हमारे पास liquid, then gas, then plasma. तो हम जानते हैं कि प्लाज्मा जो होती है और वो हाईएस्ट एनर्जेटिक स्टेट होती है, जबकि सॉलिड क्या होता है, लिस्ट एनर्जेटिक स्टेट का होता है। यानी यहाँ पे लिस्ट एनर्जेटिक स्टेट पूछिए तो वो किसकी होगी बच्चों, सॉलिड की होगी। यानी यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट। I hope आप लोगों को समझ आ रहे होंगे सारे के सारे आंसर्स। देखिए ट्वेंटी फोर्थ नंबर क्वेश्चन है हमारे पास, atomic number of organ is, यानी ऑर्गन का एटॉमिक नंबर बताना है। तो बच्चों हम जानते हैं कि ऑर्गन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, एटीन्थ होता है। यानी यहाँ पे एटीन्थ कहाँ है, सेकंड ऑप्शन में है, तो सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिएगा next question twenty fifth number question, which method is used to separate drugs from blood, यानी रक्त से औषध को अलग करने के लिए किस विधि का उपयोग किया जाता है। वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है बच्चों, ध्यान रखना। जब भी हमें जब भी हमें रक्त से यानी ब्लड से ड्रग को अगर अलग करने की बात पूछी जाए तो हमें सिंपल आंसर देना है बच्चों, क्रोमेटोग्राफी। यानी क्रोमेटोग्राफी एक सेपरेशन की ऐसी टेक्निक है जिसमें हम क्या करते हैं, सेपरेट करते हैं ड्रग को किससे, ब्लड से। यानी क्रोमेटोग्राफी यानी थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं, ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन देखिएगा, million is related to the, बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है। यानी इन ऑप्शंस में से मिलियन किससे रिलेट करता है, तो हम जानते हैं टेन टू दी पावर सिक्स क्या होता है बच्चों, मिलियन होता है। यानी यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। Next question twenty seventh number question देखिएगा आप लोग, the zigzag movement of dispersed phase in a colloidal system is known as, यानी जिगजैग मूवमेंट को किसी कोलोइडल सिस्टम में क्या कहेंगे हम, डिस्पर्स फेज के जिगजैग मूवमेंट को। तो हम जानते हैं कि ऐसा जो मूवमेंट होगा जिगजैग किसी कोलोइडल सिस्टम में, तो उसे हम बच्चों क्या बोलते हैं, ब्राउनियन मोशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों, ब्राउनियन मोशन। यानी यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। I hope आप लोगों को समझ आ रहे हैं सारे के सारे क्वेश्चंस एंड आंसर्स। देखिए twenty eight number question, which of the following is an example of metal. Simple सा क्वेश्चन है, मेटल का एग्जाम्पल आप लोगों को बताना है। देखिएगा सोडियम क्या होती है बच्चों, मेटल होती है। मैग्नीशियम भी क्या होती है, मेटल होती है। पोटेशियम भी क्या है, मेटल। यानी तीनों की तीनों ही मेटल के एग्जाम्पल हैं। तो आंसर क्या चला जाएगा बच्चों, ऑल ऑफ दीज, यानी फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ट्वेंटी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है हमारे पास, canal ray is also called, यानी कैनाल रे को हम और क्या कह सकते हैं। तो बच्चों ध्यान रखना कि जो एनोड रे होती है, कौन सी रे बच्चों, एनोड रे जो होती है वही क्या कहलाती है, कैनाल रे कहलाती है। यानी यहाँ पे एनोड रे सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देखिएगा next question, very interesting question, value of E by M ratio of the electron is, यानी ई बाई एम रेशियो हमें कैलकुलेट करना है इलेक्ट्रॉन के लिए। देखिए ई बाई एम रेशियो की अगर हम बात करें तो यहाँ पे चार्ज अपॉन मास आ जाएगा। बच्चों अगर हम इसको पूरे को कैलकुलेट करें तो चार्ज की अगर हम बात करें तो 1.6 point six into ten to the power minus nineteen, mass की बात करें तो 9.1 point one into ten to the power minus thirty one. जब हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो फाइनली हमारे पास आंसर आ जाएगा 1.76 point seven six into ten to the power eleven coulomb per kilogram. I hope आप लोगों को समझ आ रहा होगा। ये जो वैल्यू है वो जिस भी ऑप्शन में दिखेगी वही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो देखिए 1.76 point seven six into ten to the power eleven coulomb per kilogram, यानी फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा बच्चों यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। E by M ratio charge divided by mass करना था आपको, सिंपली आंसर आएगा 1.76 point seven six into ten to the power eleven, यानी फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आप लोग, वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। ए हमारे पास कोई ए है, हैज नाइन प्रोटॉन, इसके पास नाइन प्रोटॉन है, नाइन ही इसके पास क्या है, इलेक्ट्रॉन है, और टेन क्या है इसके पास, न्यूट्रॉन है, ठीक है। एंड बी हमारे पास एक बी स्पीसीज है, हैज ट्वेल्व प्रोटॉन, कितने प्रोटॉन इसके पास, ट्वेल्व प्रोटॉन है, ट्वेल्व इलेक्ट्रॉन है एंड ट्वेल्व ही क्या है बच्चों, न्यूट्रॉन है। तो ये तो था क्वेश्चन। अब क्वेश्चन में पूछा क्या जा रहा वो देखते हैं। Formula of the compound between A and B, यानी ए और बी से कौन सा कंपाउंड फॉर्म होएगा। देखिए बिल्कुल ही आसान सा क्वेश्चन है। कंपाउंड फॉर्मेशन की बात पूछी जा रही है। कंपाउंड फॉर्मेशन अगर हमें करना है तो हमें चार्ज पता होना चाहिए। देखिए तो हमें यहाँ पे ए और बी का चार्ज पता पड़ जाए तो हमें सिंपली इसका कंपाउंड पता चल जाएगा। हम बात करते हैं कि नाइन प्रोटॉन है, नाइन इलेक्ट्रॉन है, टेन न्यूट्रॉन है ए के पास। देखिए नाइन क्या है इसके पास, इलेक्ट्रॉन है। तो हम क्या करेंगे, हम इस प्रकार इसको सॉल्व करेंगे कि फर्स्ट सेल के अंदर टू इलेक्ट्रॉन आ गए मान लो, सेकंड सेल के अंदर सेवन इलेक्ट्रॉन आ गए। तो मान लो इसके पास एक इलेक्ट्रॉन की क्या रह गई, अब कमी रह गई क्योंकि इसको एट इलेक्ट्रॉन करने थे सेकंड सेल में, तो एक इलेक्ट्रॉन की इसके पास कमी है, इसका मतलब ये एक इलेक्ट्रॉन किसी से लेना चाहेगा तो चार्ज क्या आ जाएगा इसके ऊपर, माइनस का वन। इधर हम बात करें तो ट्वेल्व क्या है, इलेक्ट्रॉन है, तो ट्वेल्व इलेक्ट्रॉन को कैसे अरेंज करेंगे, टू तो फर्स्ट सेल में हो गए, एट क्या हो गए सेकंड सेल में, तो टू और एट कितने हो गए टेन।
बचे कितने? टू, तो ये टू आ गए थर्ड सेल में। अब ये टू इलेक्ट्रॉन यहाँ से डोनेट करना चाहेगा ताकि सेकंड सेल में क्या बच जाए, एट इलेक्ट्रॉन बच जाए। तो ये तो एक इलेक्ट्रॉन लेता है, जिस वजह से क्या हो जाएगा माइनस वन, बट ये टू इलेक्ट्रॉन क्या करता है, डोनेट करता है, जिस वजह से क्या हो जाएगा प्लस का टू। तो चार्ज हमें मिल गया। देखिए ए के ऊपर चार्ज क्या आया है माइनस वन, बी के ऊपर चार्ज क्या आया है बच्चों प्लस का टू। जब भी हमारे पास ऐसी कंडीशन आए कि चार्ज क्या होए, डिफरेंट टाइप के होए, यानी नंबर में डिफरेंट डिफरेंट है, ये वन है टू है, डिफरेंट है, तो अब हमें क्या करना पड़ता है, इनका एक्सचेंज करना पड़ता है। तो हमने इनका एक्सचेंज कर दिया, तो टू तो बच्चों आ गया यहाँ पे और वन आ गया यहाँ पे। तो देखिए हमारे पास था ए, तो ए के नीचे के साइड हमने टू की वैल्यू लगाई है, बी के नीचे के साइड हमने वन वैल्यू लगाई है, तो बी के नीचे की साइड वन वैल्यू। अब वन को लिखो चाहे ना लिखो, तो फाइनली हमारे पास आंसर क्या बच गया बच्चों, A to B. A to B किस ऑप्शन में है, फर्स्ट ऑप्शन में है, यानी यहाँ पे फर्स्ट जो ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बहुत ही आसान सा है, कॉम्प्लिकेटेड नहीं है ये, थोड़ा बस लैंग्वेज इसकी डिफिकल्ट थी, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था यहाँ, बहुत ही इंटरेस्टिंग था। चलिए देखते हैं हम थर्टी टू नंबर क्वेश्चन, देखिएगा thirty two number question, the total number of neutrons in di positive zinc ions with mass number seventy. यानी यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो जिंक है उसका मास कितना है बच्चों, सेवेंटी है। हमें यहाँ पे कैलकुलेट करना है न्यूट्रॉन, जिंक के न्यूट्रॉन कैलकुलेट करने। तो बच्चों देखिए जिंक के न्यूट्रॉन अगर हमें कैलकुलेट करने हैं तो सबसे पहले हमें न्यूट्रॉन कैलकुलेट करने का फॉर्मूला पता होना चाहिए, जो क्या होता है mass divided by sorry mass minus क्या करना है आपको, एटॉमिक नंबर। एटॉमिक नंबर देखिए मास यहाँ पे दे रखा है कितना, सेवेंटी, तो यहाँ पे लिख लिया मैंने सेवेंटी माइनस जिंक की अगर बात करें बच्चों तो जिंक का जो एटॉमिक नंबर होता है, यानी जिंक कितने नंबर पे आता है, तो जिंक का एटॉमिक नंबर होता है बच्चों थर्टी। तो मुझे यहाँ पे जेड की जगह क्या लिखना है, थर्टी। तो सेवेंटी में से थर्टी गया तो क्या बचा बच्चों, फोर्टी। यानी न्यूट्रॉन कितना आंसर आ गया न्यूट्रॉन का, फोर्टी। यानी यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट, सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। घुमाने के लिए आप लोगों को दिया था डाई पॉजिटिव, तो आप इस डाई पॉजिटिव में कंफ्यूज हो गए होंगे। तो सिंपल था, कुछ भी नहीं करना था, अपने को जो मास दिया हुआ है उसमें से कैलकुलेट करना था न्यूट्रॉन को। तो मास से कैलकुलेट कैसे करते हैं न्यूट्रॉन को, तो मास में से आप एटॉमिक नंबर को माइनस कर दो, तो सिंपली क्या बच जाएगा अपने पास, न्यूट्रॉन का नंबर बच जाएगा। तो कितना आंसर आया है, फोर्टी। I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा। चलिए अब हम बढ़ते हैं थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन की तरफ। देखिएगा an element X of valency three, देखिएगा एक्स की वैलेंसी कितनी है बच्चों, थ्री है। Combine with another element Y, एक वाई है हमारे पास, जिसकी वैलेंसी क्या है बच्चों, टू है। The formula of the compound formed is, जब भी वैलेंसी हमारे पास डिफरेंट टाइप की आती है तो हम क्या करते हैं, वैलेंसीज का एक्सचेंज करते हैं। तो ये थ्री चला गया बच्चों यहाँ और टू आ गया यहाँ। देखिए फॉर्मूला क्या बचा, x के साइड टू, y के साइड क्या बचा थ्री। तो फाइनली फॉर्मूला हमारे पास क्या बन गया, x two y three. X two Y three कौन से ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सेकंड, यानी यहाँ पे सेकंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो गया। I hope आप लोगों को सारे के सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। Thank you for watching. जय CLC.
Hello students, we will discuss about the solutions of HRDTSE class 9th और साइंस का जो बायो वाला पार्ट है उसके सॉल्यूशंस यहाँ हम जो है डिस्कस करने वाले हैं। जो क्वेश्चंस आपके स्टार्ट हो रहे हैं from the question number 34। तो जो थर्टी फोर्थ क्वेश्चन यानी फर्स्ट क्वेश्चन जो आपका बायो का रहेगा that is cell theory. Cell theory के लिए ये क्वेश्चन पूछा गया है। Cell theory was proposed by, तो काफी इजी ये क्वेश्चन हो गया क्योंकि डायरेक्ट यहाँ पर आप देखते हैं कि कोशिका सिद्धांत आप जो हैं ये बायो के स्टार्टिंग में ही जो सेल फर्स्ट चैप्टर है उसमें आप स्टडी करते हैं कि शिल्डन और श्वान जो है इन्होंने सेल थ्योरी जो है ये प्रपोज्ड यहाँ पर की थी। इसका प्रतिपादन जो है श्लाइडेन और श्वान द्वारा किया गया था। तो ये तो काफी एक डायरेक्ट अटेम्प्ट वाला क्वेश्चन आपके पास हो जाता है, क्वेश्चन नंबर 34। इसके बाद देखिए हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की 35 की, that is mitochondria and plastids are able to synthesize some of their proteins. यहाँ पर देखिए माइटोकॉन्ड्रिया और लवक जो है ये अपने खुद के प्रोटीन्स संश्लेषित कर पाते हैं, इनके पास ये जो है ये इस चीज के लिए समर्थ होते हैं। इसका कारण क्या है कि वो अपने खुद के प्रोटीन जो है ये संश्लेषित कर सकते हैं। तो आप जानते हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड ये दोनों ही जो सेल ऑर्गेनल्स हैं इनके अंदर डीएनए यहाँ पर जो है खुद का यहाँ पर प्रेजेंट होता है और राइबोसोम्स इसके साथ यहाँ प्रेजेंट होता है। तो यहाँ पर आप देखिए कि अगर आप माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड्स की बात करते हैं जब भी कि ये कैसे अपने प्रोटीन्स जो है ये बना सकते हैं, तो इनके पास अपना खुद का जो एक्स्ट्रा डीएनए है ये प्रेजेंट होता है और इसके साथ साथ यहाँ पर राइबोसोम्स भी इनके अंदर आपको मिल जाते हैं। तो इस, इस रीजंस की वजह से आप देखते हो कि ये प्रोटीन्स अपने जो हैं ये सिंथेसाइज कर सकते हैं। तो इसका ऑप्शन जो होगा ये आपका हो जाएगा डीएनए तथा राइबोसोम दोनों, यानी ऑप्शन नंबर 3 जो है डीएनए एंड राइबोसोम्स बोथ, ये इसका आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3। इसके बाद देखिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 36 के लिए। तो यहाँ पर थोड़ा सा कैलकुलेटिव सा ये क्वेश्चन आपके पास हो गया क्योंकि यहाँ पर आप देखिए कि तीन आपको यहाँ डिवीजन करवाने हैं, तीन सॉरी ये तीन कंसेक्यूटिव यानी एक के बाद एक तीन बार डिवीजन आपको करवाने हैं चार कोशिकाओं में, फोर सेल्स, चार कोशिकाएं यहाँ तीन बार विभाजन कर रही हैं, ठीक है। दूसरी चीज आपको ये देखनी है कि विभाजन कौन सा है, विभाजन है समसूत्री विभाजन, ठीक है, यानी यहाँ पर जो माइटोटिक डिवीजन है इसके लिए आपको ये क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो चार आपके पास कोशिकाएं हैं, चार सेल हैं और जो डिवीजन है ये तीन बार हो रहा है, थ्री टाइम्स ये डिवीजन हो रहा है। तो आप इजीली इस क्वेश्चन को आराम से सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि समसूत्री विभाजन माइटोसिस में एक सेल जब डिवाइड होगी तो दो सेल बनाएगी, दो सेल जब डिवाइड होंगी तो ये चार सेल बनाएगी, और चार सेल जब डिवाइड होंगी तो ये आठ सेल बनाएगी। ठीक है, तो यानी ये फर्स्ट डिवीजन हो गया आपका माइटोटिक डिवीजन, ये सेकंड डिवीजन हो गया आपका, और ये आपका हो गया थर्ड डिवीजन। तो तीसरे डिवीजन में एक सेल जो है ये आठ सेल्स बना लेती है after three consecutive mitotic divisions. तो यहाँ पर आप देखिए कि अगर चार सेल्स की अगर आप बात करेंगे, चार सेल्स की आप यहाँ बात करेंगे क्योंकि चार सेल्स लेकर चल रहे हैं, तो यहाँ पर फोर इंटू एट, यहाँ पर जो आंसर आपका आ जाएगा that is option number four. Thirty two जो है ये आपका आंसर यहाँ पर आ जाएगा, क्योंकि एक सेल जो होगी ये तीन सेल बनाए, ये, ये आठ सेल बनाएगी, तो चार सेल यहाँ पर थर्टी टू सेल्स बना देगी। तो option number four is the correct answer. Okay, इसके बाद देखिए अगले क्वेश्चन की हम बात करते हैं, that is question number thirty seven. तो यहाँ क्वेश्चन पूछा गया क्रोमोसोम्स के लिए, गुणसूत्र किससे बने होते हैं, गुणसूत्र का निर्माण किससे होता है। तो यहाँ पर आप जब इसका स्ट्रक्चर आप स्टडी करेंगे तो आप जानते हैं कि यहाँ कुछ प्रोटीन्स, प्रोटीन्स और डीएनए जो है ये यहाँ आपस में कंबाइंड होते हैं, DNA plus protein. Okay, further studies आप और भी करेंगे तो आपको मालूम चलेगा कि यहाँ पर histone and non histone proteins जो हैं ये कंबाइन होते हैं डीएनए के साथ। ओके, न्यूक्लियोसोम्स की यहाँ पर स्ट्रक्चर बनती है और ये कंडेंस होकर, ये संघनित होकर यहाँ पर एक क्रोमोसोम यानी गुणसूत्र का निर्माण करते हैं। तो यहाँ पर प्रोटीन्स का भी होगा पार्ट और डीएनए का भी पार्ट होगा। ठीक है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये आपका हो जाएगा बोथ वन एंड थ्री, जो एक और तीन दोनों वाला जो ऑप्शन है ये आपका ज्यादा बेटर यहाँ पर हो पाएगा। अगर ये बोथ वाला ऑप्शन नहीं होता तो आप जानते हैं यहाँ पर आप डीएनए यहाँ पर अप्लाई करते, और ऑल ऑफ these का भी ऑप्शन होता तो भी यहाँ पर आंसर चेंज होता फिर, क्योंकि यहाँ पर पार्ट जो है डीएनए के वो आपको पूरी स्टडी करने पड़ेंगे कि डीएनए के साथ और भी मैक्रोमोलिक्यूल्स जो हैं ये हमेशा साथ रहते हैं जब भी आप किसी कोशिका से किसी डीएनए को बाहर निकालते हैं। तो क्वेश्चन के हिसाब से अगर देखा जाए तो यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन जो है यही आपका करेक्ट आंसर आ रहा है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन के लिए। इसके बाद देखिए हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी एट। तो यहाँ पर एक टिश्यू की बात की गई है, एक उत्तक यहाँ बताया गया है और इस उत्तक के लिए कहा गया है कि क्या क्या इसकी कैपेबिलिटीज है, क्या क्या इसमें कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। तो देखिए एक उत्तक है जो नारियल के रेशेदार छिलके बनाता है और उसकी कोशिकाएं मृत होती हैं, ये ध्यान देना है आपको, कोशिकाएं मृत होती हैं, लंबी होती हैं और लिग्निन युक्त होती हैं। तो यहाँ पर कुछ बातें ऐसी बताई गई हैं कि यहाँ पर जो सेल्स हैं ये डेड हैं, डेड सेल्स हैं और साथ में लिग्निफाइड सेल्स हैं, तो यानी लिग्निन का डिपोजिशन यहाँ पर होता है। तो ये क्वेश्चन आप आराम से सॉल्व कर सकते थे ये देख के कि यहाँ पर नारियल के रेशेदार छिलके को भी बनाता है, यहाँ से भी आपका जवाब मिल जाता, या फिर हाईली लिग्निफाइड जो सेल्स यहाँ पर आपको मिलेगी, डेड सेल्स आपको वो मिलेगी, वो होगी स्क्लेरेनकाइमा की, यानी दृढ़तक जो उत्तक होगा वो इसका सही जवाब होगा। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही जवाब हो जाएगा। इसके बाद देखिए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन के लिए। यहाँ एक मसल की बात की गई है, that is cardiac muscle. Cardiac muscle की यहाँ पर बात की गई है। तो तीन तरह की जो आप मसल पढ़ते हो उसमें आप देखते हो कि कार्डियक मसल जो है ये सबसे खास प्रकार की मसल है जो आपको मिल जाती है हार्ट में। केवल हार्ट के लिए हम जब बात करते हैं, हार्ट के लिए जब हम बात करते हैं कि हार्ट में कौन सी मसल्स हैं, तो हम यहाँ पर कार्डियक मसल्स की बात करते हैं। ठीक है, तो हार्ट के लिए हम बात करेंगे तो कार्डियक मसल्स की बात करेंगे और इनके कैरेक्टरिस्टिक्स जब आप देखेंगे, कैरेक्टरिस्टिक्स जब आप इनके देखेंगे तो आप देखोगे कि यहाँ पर क्या ये जो कार्डियक मसल्स हैं इनमें कैसे कैसे कैरेक्टरिस्टिक्स मिल जाते हैं आपको। ये मसल्स सिलेंड्रिकल होती हैं, बिल्कुल सही है, ब्रांच्ड होती हैं, ठीक है, और यूनिन्यूक्लिएट होती हैं। तो ये बिल्कुल सही बात हो गई। जो पहला ऑप्शन है आपका यही आपका करेक्ट यहाँ पर बैठ रहा है, क्योंकि बाद में देखिए अनब्रांच्ड वाला यहाँ पर नहीं आएगा, ठीक है। इसके बाद स्मूथ यहाँ पर आ रहा है और अनब्रांच्ड यहाँ पर साथ में आ रहा है, ये नहीं होगा, तो यहाँ पर अनब्रांच्ड वापस आ गया। तो यहाँ पर ब्रांच्ड वाला जो है इसी एक चीज को आप देख लेते तो यहाँ पर जो ऑप्शन है आपका करेक्ट आ जाता, यानी ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है, क्योंकि ये मसल्स जो हैं ये शाखित मसल्स हैं, ब्रांच्ड मसल्स हैं, तो पहला ऑप्शन ही यहाँ पर सीधा सीधा आप मार्क कर सकते हैं आंसर के फॉर्म में और ये सही हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में आप देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी की हम बात करते हैं। यहाँ पर बात की गई है टेंडन लिगामेंट, ये आपने नाम सुने होंगे टेंडन, और ये नाम आपने कहाँ सुने होंगे, which joins a bone to bone, a bone to muscle, इन चीज़ों में यहाँ पर आपने इनके नाम सुने होंगे। जब आप स्केलेटल सिस्टम पढ़ते हैं तो आप देखते हैं यहाँ पर कि यहाँ स्नायु लिगामेंट के नाम आते हैं, कंडरा टेंडन के नाम आते हैं, कोई बोन को बोन से जोड़ता है, कोई बोन को मसल से जोड़ता है। तो वही क्वेश्चन यहाँ बनाया हुआ है कि यहाँ पर कनेक्ट कर रहा है बोन को मसल से। ये देखना है आपको कि बोन जुड़ रही है मसल से, तो इसका जवाब हो जाएगा टेंडन, क्योंकि अगर बोन टू बोन आता तो जवाब इसका चेंज हो जाता, फिर आप इसको लिगामेंट मार्क कर देते। तो यहाँ पर अस्थि को जोड़ना है पेशी से, तो कंडरा टेंडन जो है सेकंड ऑप्शन ये आपका यहाँ पर करेक्ट होगा। ओके, इसके बाद हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 41 के लिए, और काफी इजी क्वेश्चन ये आपका हो गया है क्योंकि डायरेक्ट यहाँ पर आपको अटेम्प्ट कर लेना है, क्योंकि सबसे लंबी सेल, लॉन्गेस्ट सेल यहाँ पर पूछी गई है मानवीय शरीर में सबसे लंबी कोशिका। तो ये आप आराम से तंत्रिका तंत्र में पढ़ते हैं कि जो तंत्रिका कोशिका है, नर्व सेल, नर्व सेल ही सबसे लंबी सेल यहाँ पर हमारे पास होती है, सबसे लंबी कोशिका जो है ये तंत्रिका कोशिका। डायरेक्ट अटेम्प्ट वाला ये क्वेश्चन आपके पास आ गया था, काफी इजी क्वेश्चन ये हो गया, ठीक है। तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका सही हो जाएगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 42 की हम बात करते हैं। यहाँ पर ये एक नाइट्रोजन साइकिल वाला क्वेश्चन आपको दिया गया है और यहाँ पर पूछा गया है कि कन्वर्जन करना है आपको नाइट्रेट्स, नाइट्रेट्स जो है इनको आपको बदलना है। आप देखिए नाइट्रेट्स किसमें बदल रही हैं, नाइट्रोजन गैस में। नाइट्रोजन गैस में आप नाइट्रेट्स को बदल रहे हैं, ठीक है। तो ये वापस उल्टा प्रोसेस हो गया, ये हो गया आपका डीनाइट्रिफिकेशन। ये नाइट्रेट्स को बदल, बदला जा रहा है नाइट्रोजन गैस के अंदर, तो ये आपका डीनाइट्रिफिकेशन वाला जो ऑप्शन है ये यहाँ पर सही हो जाएगा, यानी विनाइट्रीकरण जो इसका हिंदी में हम कहते हैं विनाइट्रीकरण, ये पहला जो ऑप्शन है ये आपका यहाँ पर करेक्ट होगा। ओके, इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 43 में यहाँ पर पूछा गया है कि responsible for ozone layer depletion, ozone परत अपक्षय, इसकी हम यहाँ पर बात करेंगे। ओजोन परत के अपक्षय के लिए कौन सा यौगिक जिम्मेदार है? तो यहाँ पर जैसे ही ओजोन परत अपक्षय की बात आती है, ओजोन लेयर डिप्लीशन की बात आती है, आपके दिमाग में आता है सी एफ सी। यहाँ पर ये वाला जो ऑप्शन हो जाएगा जहां भी ये सही हो जाएगा सी एफ सी की, यानी हम बात करें क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो मुख्य रूप से जिम्मेदार है ओजोन डिप्लीशन के लिए, ओजोन परत के अपक्षय के लिए। तो सेकंड ऑप्शन में आपका ये आ रहा है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये वाला जो सेकंड ऑप्शन है ये आपका बिल्कुल करेक्ट यहाँ पर हो जाता है, ठीक है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 44 की हम बात करते हैं। यहाँ पर दो नाम दिए गए हैं, देखिए कुछ स्पीशीज के नाम हैं। नाम कौन कौन से हैं, एक है लेगहॉर्न और एक है असील। ये जो नाम यहाँ पर दिए गए हैं ये नाम दिए गए हैं मुर्गियों के, हैंस, यहाँ पर ये नाम दिए गए हैं और ये पूछा गया है कि ये किससे संबंधित हैं, किससे ये रिलेटेड हैं। तो यहाँ पर जो ऑप्शंस दिए गए एनिमल हस्बेंड्री, एनिमल हस्बेंड्री एक तरीके से हम कॉमन नाम ले लेते हैं इसका, पिसीकल्चर, लेकिन ये तो आ गया हमारे लिए, हम फिशेस की बात करते हैं तो पिसीकल्चर की बात करते हैं। एपीकल्चर, ये तो हम हनी बीज के लिए यहाँ पर बात करते हैं, लेकिन पोल्ट्री फार्मिंग ये यहाँ पर हम बर्ड्स के लिए जो पोल्ट्री में इंक्लूडेड है, पोल्ट्री वर्ड में, उन बर्ड्स के लिए यहाँ बात करते हैं। तो यहाँ पर जो मुर्गी पालन है ये वाला जवाब आपका सही होना चाहिए, क्योंकि ये जो नाम यहाँ पर लिखे हुए हैं ये मुर्गियों के नाम लिखे हुए हैं। तो जो फोर्थ ऑप्शन इसका हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन ये इसका करेक्ट आंसर आपको मार्क कर देना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर 45। इसमें देखिए क्या दिया हुआ है, how many types of bees are found in a bee hive, यानी एक बी हाइव की हम बात करते हैं, यानी एक मधुमक्खी के छत्ते की आप बात करें तो वहाँ कितने प्रकार की मधुमक्खियाँ आपको दिखाई देती हैं, कितने प्रकार की मधुमक्खियाँ वहाँ पर होती हैं। तो एक मधुमक्खी के छत्ते में हम जानते हैं वहाँ एक हो गया पहला जो है हमारा है क्वीन, उसके बाद वर्कर्स, वर्कर्स की आप बात कर सकते हैं यहाँ पर, और तीसरा जो है वो हमारा कैटेगरी हो गई ड्रोन्स की, ठीक है। तो तीन कैटेगरी यहाँ पर ये हो जाती हैं, क्वीन, वर्कर एंड ड्रोन्स। तो आपके पास ये तीन तरह की मधुमक्खियाँ जो हैं एक छत्ते में आपको मिलती हैं। तो इसका जो ऑप्शन है ऑप्शन नंबर थ्री, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक छत्ते में कितनी प्रकार की मधुमक्खियां होंगी? तीन प्रकार की, queen, worker and drones. Okay, इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
यहाँ पर एक डिजीज का नाम दिया गया है, काला आजार। काला आजार रोग यहाँ बताया गया है। तो काला आजार रोग का एक और नाम हम लेस्मेनियसिस इसका नाम लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसका जो कारक है उसका नाम पूछा गया है कि इसको कौन कॉज करता है काला आजार को, तो लेशमानिया यहाँ पर सीधा सीधा नाम दे दिया गया है। और लेशमैनियासिस आप एक इस बीमारी का एक और नाम पढ़ते भी हैं, तो इसका जो ऑप्शन है ये सेकंड डायरेक्ट आपको मार्क कर देना है। लेशमानिया जो है ये कारक है काला आजार रोग के लिए, तो ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 46, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं। तो 46 के अंदर देखिए which one of the following is non infectious. Non infectious disease इनमें से कौन सी नहीं है, यानी असंक्रामक। असंक्रामक का अर्थ क्या हो गया कि वो एक पर्सन से एक पर्सन से दूसरे पर्सन को नहीं फैलती है, ठीक है। तो ऐसा रोग आपको इसमें देखना है। तो यहाँ पर देखिए एड्स संक्रामक है, कॉमन कोल्ड संक्रामक है, टीबी जो है ये संक्रामक है, लेकिन हाई ब्लड प्रेशर, किसी को अगर हाई ब्लड प्रेशर है, उच्च रक्तचाप है, तो ये एक मानव से दूसरे मानव में संक्रमित नहीं होगा। तो इसका जो ऑप्शन नंबर फोर्थ यहां पर हो जाता है, the fourth option is the correct answer for question 47। Okay, इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं 48। तो यहां पर आपको मैच करने हैं कॉलम्स, और कॉलम्स किसके लिए मैच करने हैं, डिजीज का नाम लिखा हुआ है और उसके कॉज का नाम लिखा हुआ है, यानी रोग का नाम लिखा हुआ है और उस रोग के कारक का नाम लिखा हुआ है। इनको आपको जोड़ना है आपस में और फिर ऑप्शंस में से देख के जवाब ले लेना है। तो इन्फ्लुएंजा, इन्फ्लुएंजा आप मार्क करेंगे, इन्फ्लुएंजा में आप देखेंगे तो आप इसको वायरस मार्क कर देंगे। मलेरिया, तो मलेरिया आप जानते हैं यहाँ पैरासाइट कौन सा होगा, प्रोटोजोअन, यहाँ पर हम बात कर लेंगे। कॉलेरा, कॉलेरा के लिए आप बैक्टीरिया मार्क कर देंगे। एलिफेंटियासिस, तो ये एक वर्म की वजह से है, राउंड वर्म की वजह से ये रोग होता है, ठीक है। तो इन्फ्लुएंजा के लिए विषाणु मार्क कर दिया हमने, मलेरिया के लिए प्रोटोजोआ कर दिया, हैजा के लिए कर दिया जीवाणु, हाथी पांव के लिए कर दिया गोल कृमि। और फिर आप ऑप्शंस में देख लीजिए कौन सा ऑप्शन आपका मैच कर रहा है। तो ये आपका मैच कर रहा है ऑप्शन नंबर, यहाँ पर बात करें इन्फ्लुएंजा हम कर रहे हैं वायरस, तो फर्स्ट का सेकंड यहाँ मार्क कर रहे हैं, ये वाला सही आ रहा है, ठीक है। इसके बाद मलेरिया के लिए हम फोर्थ मार्क कर रहे हैं, ये बिल्कुल सही आ गया है। हैजा के लिए हम फर्स्ट मार्क कर रहे हैं, ये सही आ गया है। हाथी पांव के लिए हम गोल कृमि ये मार्क कर रहे हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो फोर होगा आपका, ऑप्शन नंबर फोर आपका सही जवाब हो जाएगा for the question number 48। Okay, इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए 49। यहाँ पर देखिए The bacteria which is the cause of peptic ulcers, जो आमाशय में होने वाले अल्सर हैं, पेट में होने वाले जो अल्सर हैं, उन अल्सर के लिए कौन सा जीवाणु जिम्मेदार है? तो यहाँ पर ये भी डायरेक्ट अटेम्प्ट वाला क्वेश्चन है कि हेलिकोबैक्टर पाइलोरी जो जीवाणु है, हेलिकोबैक्टर पाइलोरी, ये कारक है इस रोग के लिए, पेप्टिक अल्सर के लिए। ये जो समस्या होती है ये हेलिकोबैक्टर पाइलोरी की वजह से होती है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पर आपको डायरेक्ट जो है ये मार्क कर देना है। तो थर्ड ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा 49 के लिए। इसके बाद देखिए लास्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं कि which one of the following is a dead element. यहाँ चूज करना है आपको डेड एलिमेंट, यानी मृत घटक आपको ढूंढना है किसमें से, फ्लोएम में से। तो वो सीधी सी बात है, एक ही आपको मिलेगा कि जो फाइबर्स हैं, फ्लोएम फाइबर्स, क्योंकि कंपेनियन सेल्स लिविंग हैं, पैरेन्काइमा लिविंग है, सीव ट्यूब्स लिविंग हैं, सहायक कोशिकाएं, फ्लोएम मृदुतक, चालनी नलिकाएं, बात करेंगे सभी यहाँ पर जीवित हैं, लिविंग हैं। लेकिन यहाँ पर फाइबर की जो बात करेंगे, फ्लोएम फाइबर्स, फ्लोएम तंतु, यही एक जो घटक है ये मृत है, ये डेड एलिमेंट है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो है इस क्वेश्चन के लिए सही आपको मार्क कर देना है। ओके, तो ये आपके आंसर्स हो गए हैं बायोलॉजी के लिए। Best of luck for your results. Thank you.
Hello dear student, myself Narottam Jangi, team mathematics. Today we will be discuss the DTSE solution of mathematics 9th class. Question है, फर्स्ट क्वेश्चन है पॉइंट फोर का स्क्वायर रूट कितना होगा। तो पॉइंट फोर का स्क्वायर रूट जनरली बच्चे पॉइंट जीरो टू देते हैं, तो इसका स्क्वायर रूट अपन जनरली कैलकुलेट करेंगे तो इसका स्क्वायर रूट आएगा पॉइंट सिक्स आएगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका स्क्वायर रूट लेना वन जीरो टू फोर का स्क्वायर रूट कितना होगा। वन जीरो टू फोर का स्क्वायर रूट होगा थर्टी टू। यहाँ पे प्लस माइनस नहीं आएगा क्योंकि स्क्वायर रूट हमेशा पॉजिटिव वैल्यू देता है, तो ओनली थर्टी टू ही ऑप्शन आएगा, सेकंड ऑप्शन नहीं आएगा। क्लियर। द वैल्यू ऑफ, इसकी वैल्यू बतानी है फिफ्टी सिक्स, तो इसकी वैल्यू बतानी है, इनफाइनाइट तक है तो इसके इक्वल टू में आप एक्स सपोज कर लो, इसके इक्वल टू में आप एक्स सपोज कर लो। अब आप क्या करो, इसका दोनों साइड बहुत साइड स्क्वायर कर दो, स्क्वायर करो, स्क्वायर करोगे तो रूट हट जाएगा, तो फिफ्टी सिक्स माइनस ये आ जाएगा root of fifty six minus root of fifty six minus root of fifty six, ऐसे करके ये इनफाइनाइट तक चल रहा है। और इधर स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, एक्स स्क्वायर। अब वही बात है, इसकी जगह हम वापस एक्स बोल सकते हैं क्योंकि ये इनफाइनाइट में से वन माइनस किया है, तो इनफाइनाइट में से वन माइनस करेंगे तो भी वो इनफाइनाइट ही रहेगा, तो इसकी जगह एक्स बोल देंगे, तो ये हो जाएगा fifty six minus x equal to x square. अब इन सबको एक साइड ले जाओ, एक्स स्क्वायर प्लस एक्स और ये माइनस का फिफ्टी सिक्स इक्वल टू जीरो। ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई। क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फैक्टर करने पड़ेंगे, फैक्टर होंगे सेवन और एट।
सेवन और एट, तो एक्स स्क्वायर प्लस का तो एट एक्स होगा, माइनस का सेवन एक्स होगा, माइनस का फिफ्टी सिक्स इक्वल टू जीरो। दो दो के पेयर बनाएंगे, इसमें स्टार्टिंग में एक्स कॉमन आ गया एक्स प्लस एट, इसमें माइनस सेवन कॉमन आ गया x plus eight equal to zero. Bracket से हमें ब्रैकेट को कॉमन ले लो, तो हो गया एक्स प्लस एट और x minus seven equal to zero. X के लिए आ गई सेवन और सेवन और माइनस एट, तो माइनस एट एक्सेप्ट नहीं होगा। माइनस एट का एक्सेप्ट ना होने का रीजन क्या है कि ये रूट है, रूट हमेशा एक पॉजिटिव वैल्यू देता है, तो माइनस एट नहीं आएगा, तो इसका एक्चुअल राइट आंसर क्या होगा, सेवन होगा। Option is second option. Clear. Next question, which is the smallest, इनमें से कौन सा स्मॉलेस्ट है? तो ये होगा थ्री की पावर ट्वेंटी है, इसको मैं लिखूंगा थ्री की पावर टू की पावर टेन, इसको लिखूंगा मैं फोर की पावर थ्री की पावर टेन, इसको लिखूंगा मैं फाइव की पावर टेन, ये टेन है, सबकी पावर मैं सेम कर रहा हूँ, और ये होगा सिक्स की पावर फोर की पावर टेन। अब जो इस ब्रैकेट के अंदर है, जो छोटा होगा वो ही स्मॉलेस्ट होगा, इन ब्रैकेट में जो छोटा होगा वो स्मॉलेस्ट होगा। ये कितना हो गया, नाइन हो गया, ये नाइन की पावर टेन हो गया, ये कितना हो गया, फोर की पावर थ्री सिक्सटी फोर होगा, ये सिक्सटी फोर होगा, सिक्सटी फोर की पावर टेन होगा, ये फाइव की पावर टेन है, और ये सिक्स की पावर फोर इन सबसे बड़ा होगा, सिक्स की पावर फोर भी इन सबसे बड़ा होगा। तो सबसे छोटा कौन सा है, सबसे छोटा ये हो गया, स्मॉलेस्ट नंबर, स्मॉलेस्ट नंबर सबसे छोटा कौन सा होगा, ये होगा। क्लियर। तो स्मॉलेस्ट नंबर इज फाइव की पावर टेन, यानी first option, first option. Clear. Degree of the polynomial is always, polynomial, polynomial होता है an algebraic which have an non integer power, non negative integer power. तो इसकी पावर में नेगेटिव इंटीजर तो नेगेटिव आते हैं, रियल में पी अपॉन क्यू भी आता है, कॉम्प्लेक्स हो नहीं सकता, तो इसकी पावर क्या होनी चाहिए, जी डिग्री मतलब पॉलिनोमियल की पावर या जीरो होगी, one zero one two three four five इस फॉर्म में होगी, तो इसका आंसर आएगा फर्स्ट ऑप्शन, होल नंबर होगा। Clear. Next question, degree of the polynomial, इस पॉलिनोमियल की डिग्री क्या होगी? इस पॉलिनोमियल में जो वेरिएबल है उसकी हाईएस्ट पावर कितनी है, टू है। वेरिएबल है एक्स है, उसकी हाईएस्ट पावर कितनी है, टू, तो इसकी डिग्री कितनी होगी, टू होगी। Option is third. Next question, the cost of notebook is twice the cost of pen. Notebook की कॉस्ट पेन की कॉस्ट की डबल है, तो सपोज नोटबुक की कॉस्ट, अब जैसे इसके अकॉर्डिंग हम इसको एक्स सपोज करेंगे, नोटबुक की कॉस्ट को हम एक्स सपोज करेंगे और पेन की कॉस्ट को वाई सपोज करेंगे, पेन की कॉस्ट को वाई सपोज करेंगे, तो इनमें नोटबुक की कॉस्ट पेन की कॉस्ट की डबल है, नोटबुक की कॉस्ट पेन के कॉस्ट की डबल है, ट्वाइस है। तो इक्वेशन कौन सी रिप्रेजेंट कर रही है, तो write the linear equation to represent this statement. तो इधर आके माइनस का हो गया x minus two y equal to zero, तो आपका ऑप्शन होगा फर्स्ट।
और कोई ऑप्शन इसके अंदर एडजस्ट नहीं हो रहा। जैसे ये नेगेटिव है, इसमें एक्स इक्वल टू ये ऑप्शन आ रहा है x equal to minus two, तो माइनस टू तो किसी हाल में आ ही नहीं सकता। बाकी ये टू और फोर वाला ऑप्शन आपका सेट नहीं होगा। क्लियर? तो आपका ऑप्शन होगा first option. Which of the following is true for equation, इनमें से कौन सा सही है? इसकी इस y equal to three x plus five, y equal to है थ्री एक्स प्लस फाइव, इसके कितने सॉल्यूशन होंगे? Y equal to three x plus five एक स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन है तो इसमें x की वैल्यू आप अलग अलग रखोगे तो y की वैल्यू भी अलग अलग मिलेगी। जैसे जैसे x की वैल्यू रखोगे y की वैल्यू चेंज हो जाएगी। तो x की वैल्यू कितनी होगी? X की वैल्यू बहुत सारी होगी, इनफाइनाइट वैल्यूज होगी। तो इसके सॉल्यूशन क्या होंगे? इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशन होगा। थर्ड ऑप्शन आएगा इसका, अनंत हल होंगे। Clear? Next question, x plus one upon x की वैल्यू फोर है तो x square plus one upon x square का वैल्यू होगा, तो इसका होल स्क्वायर कर दो आप, x plus one upon x का होल स्क्वायर इक्वल टू होगा फोर का स्क्वायर, इसका स्क्वायर होगा a square plus b square plus two a b, two a b equal to ये हो गया सिक्सटीन। यहाँ पे एक्स एक्स कैंसिल हो गया तो x square plus one upon x square, ये इधर बच गया टू, उधर जाके क्या हो गया नेगेटिव हो गया, तो सिक्सटीन माइनस टू कितना होगा फोर्टीन। तो option is first option is correct. Next question, root seven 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 ये इनफाइनाइट बार है, तो इसको वही आप इसको जब इनफाइनाइट हो तो इसको आप एक्स सपोज कर लो, इसके इक्वल टू में एक्स सपोज कर लो। एक बार आप क्या करो इसका स्क्वायर करो, स्क्वायर करोगे तो सेवन, फिर आएगा root seven, root seven, root seven, ऐसे करके ये कहा था इनफाइनाइट बार, और इधर स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा एक्स स्क्वायर, इसको वापस एक्स बोल देंगे, इसको वापस एक्स बोल देंगे, तो ये क्या हो जाएगा सेवन एक्स इक्वल टू क्या हो गया एक्स स्क्वायर, तो एक्स एक एक्स कैंसिल हो गया दोनों साइड, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई सेवन आ गई। तो इसका option is first option. Next question, six five eight five, six five eight five का क्यूब रूट कितना होगा? सिक्स फाइव एट फाइव का क्यूब रूट कितना होगा? तो इसका क्यूब रूट होगा एट्टी सेवन। ये आप कैलकुलेट करना है इसको, सेवन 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 इन दोनों में से एक होगा, सेवन सेवन का होगा फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन को सेवन सेवन सिक्सटी थ्री, यानी यूनिट डिजिट थ्री होगा, यूनिट डिजिट थ्री है तो वो सेवन का क्यूब रूट होगा। अब इन दोनों ऑप्शन में से एक ही ऑप्शन आएगा तो वो ऑप्शन आपका seven, eighty seven. Rotational symmetry of circle, circle की रोटेशनल सिमेट्री क्या होगी? एक सर्किल है उसको 360 डिग्री तक घुमाते हैं, तो 360 डिग्री पर घुमाते हैं तो वो कितनी बार उसी कंडीशन पर आएगा? 360 डिग्री था तो 360 डिग्री का अगर हम इसको रोटेट करेंगे तो हर एंगल पर वो उसी सेम कंडीशन पर बैठा है। सेंटर के अकॉर्डिंग इसको रोटेट करेंगे तो हर एंगल, जैसे मान लो आपने वन डिग्री पर घुमाया तो भी उसकी कंडीशन उसी पोजीशन पर है, टू डिग्री पर है तो भी उसी पोजीशन पर है, थ्री डिग्री पर है तो भी उसी पोजीशन पर है। तो ऐसे कितने मतलब ऐसे कितने एंगल होंगे जिनके ऊपर ये वापस उसी कंडीशन में आएगा। तो जीरो और 360 के बीच में अपने पास इनफाइनाइट एंगल होते हैं, इनफाइनाइट एंगल होते हैं, और हर एंगल पर अपना सर्किल अगर सेंटर के सेंटर के अकॉर्डिंग इसको रो-, रोटेट करे तो ये हर एंगल पर उसी कंडीशन पर रहेगा। तो इसका रोटेशनल सिमेट्री कितना होगा, इनफाइनाइट होगा। क्लियर। इसमें which is the statement is true, इसमें कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है, तो इसमें एक रूल होता है, इसका और इसका प्रोडक्ट ये होगा P L into P T, ये होगा P L into P T equal to होगा P K into P B, P K into P B. इसमें ये ऑप्शन आएगा P L into P T, इसका और इसका प्रोडक्ट, इसका और इसके प्रोडक्ट के इक्वल होगा। तो इसका ऑप्शन होगा P L into P T equal to P K into P B, second option, second option is correct option. Clear. Next question, A B और सी तीनों दे रखा है, A cube B cube C cube minus three A B C की वैल्यू पूछ रहा है। क्लियर है। तो ए बी सी की वैल्यू दे रहा है, तो इसमें इसके लिए A cube plus B cube plus C cube minus three A B C, इसके लिए हम फॉर्मूला लगाएंगे। इसके लिए एक फॉर्मूला दो होते हैं, तो एक फॉर्मूला ये वाला इसके लिए लगाएंगे, one by two A plus B plus C और ये होगा ए माइनस बी का whole square plus B minus C का whole square plus C minus A का होल स्क्वायर। ये वाला फॉर्मूला भी होता है, ए, इसका एक फॉर्मूला ये भी होता है। तो ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे, ए बी सी की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे तो हो गया वन बाई टू, तीनों का सम, इन तीनों को ऐड करेंगे तो थाउजेंड आएगा। क्लियर है। Three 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 और यहाँ पे फोर है तो एक और ऐड हो जाएगा तो थाउजेंड आएगा। अब दो दो का डिफरेंस, ए माइनस बी कितना आएगा, जीरो आएगा, बी माइनस सी कितना आएगा, माइनस एक आएगा, माइनस एक का स्क्वायर, और सी माइनस ए कितना आएगा, सी माइनस ए प्लस एक आएगा, प्लस एक का स्क्वायर। क्लियर। इसको सोल्व करो, one by two into thousand into ये वन का स्क्वायर वन और वन कितने हो गए टू, ये टू से टू कैंसिल हो गया तो ऑप्शन आ गया आपका first option. Clear. A plus B, A upon B plus B upon A equal to one है, तो इसका फॉर्मूला होगा। इसको एक सोल्व करें, इसमें ए बी एलसीएम ले ले तो ये हो जाएगा A square plus B square equal to क्या हो गया वन। तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करें, A square plus B square equal to क्या हो गया ए बी हो गया। अब इसका फॉर्मूला होगा A cube plus B cube का फॉर्मूला होता है A plus B A square plus B square minus A B, ये इसका फॉर्मूला होता है। और A square plus B square की जगह हम क्या रखेंगे, ए बी रखेंगे, तो ए प्लस बी ये हो गया A B minus A B, ये कैंसिल हो गया, देन इसकी वैल्यू क्या हो गई, ये जीरो आ गया। तो इसका ऑप्शन है first option.
नेक्स्ट क्वेश्चन, इसकी वैल्यू बतानी है, इसकी वैल्यू बतानी है। तो इसको हम लिखेंगे, ऊपर वाले टर्म्स को तो हम सेम लिखेंगे पॉइंट जीरो वन का होल स्क्वायर, इसको लिखेंगे पॉइंट जीरो वन का होल स्क्वायर, इसको लिखेंगे पॉइंट जीरो जीरो नाइन का होल स्क्वायर, और नीचे वाले को हम इस तरीके से लिखेंगे, नीचे वाले को ऐसे लिखेंगे पॉइंट वन अपॉन टेन का होल स्क्वायर, फिर लिखेंगे इसको लिखेंगे point zero one upon ten का होल स्क्वायर, इसको लिखेंगे point zero zero nine upon ten का होल स्क्वायर, इस फॉर्म में लिखेंगे, और ये बाहर स्क्वायर रूट है। अब वही सेम है, इसके अंदर, इसके अंदर टेन टेन टेन, इनका स्क्वायर कितना होगा, हंड्रेड, हंड्रेड होगा, और ये हंड्रेड एलसीएम आ रहा है, और एलसीएम क्या चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, तो ये होगा पॉइंट जीरो वन का होल स्क्वायर, पॉइंट वन का whole square, sorry point zero one का होल स्क्वायर, ये होगा पॉइंट जीरो जीरो नाइन का होल स्क्वायर अपॉन नीचे आएगा पॉइंट वन का होल स्क्वायर, ये होगा पॉइंट जीरो वन का होल स्क्वायर, ये आएगा पॉइंट जीरो जीरो नाइन का होल स्क्वायर, ये आ गया। और जो ये आपसे हंड्रेड एलसीएम लेंगे वो ऊपर आ जाएगा, और ये हंड्रेड एलसीएम के लेंगे तो वो क्या आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा ये हंड्रेड, और ये एक दूसरे से कैंसिल हो गए। हंड्रेड का रूट कितना होता है, हंड्रेड का रूट होता है टेन, सिर्फ हंड्रेड बचा रूट के अंदर, तो उसकी वैल्यू होगी टेन। तो ऑप्शन अपना second. The least possible value of a for which is a perfect cube, ये परफेक्ट क्यूब होने के लिए इसका लीस्ट वैल्यू, मिनिमम वैल्यू क्या होगी, नाइन्टी माइनस नाइन्टी इंटू ए। ये परफेक्ट क्यूब हो तो इस ए की मिनिमम वैल्यू क्या हो सकती है, तो आप इसके फैक्टर करो, नाइन्टी के होंगे three into three into five into two, ninety के फैक्टर हो गए, और इंटू में क्या है, ए है। परफेक्ट क्यूब होने के लिए यहाँ पे एक तो थ्री चाहिए, परफेक्ट क्यूब होने के लिए एक तो अपने को थ्री चाहिए, दो बार क्या चाहिए, फाइव चाहिए, दो बार फाइव चाहिए, और दो बार क्या चाहिए, टू चाहिए। अगर ये हो एक की वैल्यू, अगर ये हो एक की वैल्यू ये हो, तो फिर इसका परफेक्ट क्यूब इजीली पता चल निकल जाएगा। क्लियर है? तो आपके पास ये होगा, इनको मल्टीप्लाई करेंगे, ये, ये इंटू में आएगा, इनको मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड, हंड्रेड इंटू थ्री कितना होगा, थ्री हंड्रेड। तो ऑप्शन है अपना second option. Clear? The number of digit in square root of two zero one zero two four, one zero two four का स्क्वायर रूट कितना होगा, थर्टी टू होगा। तो नंबर ऑफ डिजिट कितने हुए इसके अंदर, टू हो गए। क्लियर है? तो number of digit is two. A cube B cube C cube minus three A B C equal to बताना आपको। तो ये क्वेश्चन अभी सिमिलरली अभी जस्ट पीछे गया था उसके अकॉर्डिंग होगा, इसका भी वही फॉर्मूला है। जैसे मान लो इसको आप ए सपोज कर लो, इसको बी सपोज कर लो, इसको सी सपोज कर लो, तो ये आपका ए, ये बी और ये आपका सी हो गया। ठीक है, वो ए बी सी का ऑर्डर चेंज किया कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसमें वही फॉर्मूला लगेगा, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C. Formula होता है इसका, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C. Formula था one by two A plus B plus C और ये आएगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर और प्लस बी माइनस सी का होल स्क्वायर और प्लस सी माइनस ए का होल स्क्वायर, ये हो गया। तो अब वही बात है, इन तीनों का सम वही अपना थाउजेंड हो रहा है, तो वन बाई टू इन तीनों का सम कितना हो रहा है, थाउजेंड हो रहा है, इंटू ए माइनस बी कितना आएगा, वही जीरो आएगा, और B minus C, B minus C कितना आएगा, माइनस वन का स्क्वायर होगा, और सी माइनस ए कितना आएगा, वन का स्क्वायर होगा। क्लियर है, सी माइनस ए वन का स्क्वायर होगा। तो वही आ गया क्या complete, one by two into thousand और ये हो गया टू हो गया, ये फाइनली वन का स्क्वायर वन, वन और वन टू, ये टू से टू कैंसिल हो गया, तो आंसर आंसर थाउजेंड, लेकिन थाउजेंड नहीं आएगा, इसका क्यूब रूट निकालना है, इसका अपने को क्या निकालना है, क्यूब रूट निकालना है। तो इसका क्यूब रूट का मतलब वन बाई थ्री पावर निकालनी है, और थाउजेंड का क्यूब रूट कितना होता है, टेन होता है, तो आपका ऑप्शन होगा थर्ड ऑप्शन, थाउजेंड का क्यूब रूट टेन होगा। जो भी नंबर है उनका क्यूब रूट निकालना है, लास्ट में ये लिखा है क्यूब रूट, तो ये क्यूब रूट निकालना है, तो इसका क्यूब रूट टेन होगा। क्लियर। इसमें से एन की वैल्यू बतानी है। ये क्या है, ये बाहर वाला जो थ्री है वो क्या है, क्यूब रूट है, तो थ्री की पावर एन और इसका है क्यूब रूट यानी कि वन बाई थ्री, और वो कितना है ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन को लिखेंगे थ्री की पावर थ्री, ट्वेंटी सेवन को लिखेंगे थ्री की पावर थ्री, और पावर और पावर होती है तो दोनों क्या होती है, मल्टीप्लाई होती है, तो ये हो गया N by three equal to हो गया थ्री की पावर थ्री, दोनों का बेस सेम है तो पावर भी क्या होगी, सेम होगी, तो N by three equal to क्या आएगा थ्री, तो एन की वैल्यू कितनी आ गई, नाइन आ गई। Option is first option. Clear. The vertical pole is twelve metre long, एक वर्टिकल पोल है जो बारह मीटर लंबा है और उसकी कास्ट है शैडो एट मीटर, ये ट्वेल्व मीटर है और इसकी छाया कितनी है, आठ मीटर की है, ठीक है, ऑन the ground, ground के ऊपर उसकी छाया, और वर्टिकल पोल है तो एंगल कितने का होगा, नाइन्टी डिग्री का होगा। एट द सेम टाइम, उसी टाइम पर कास्ट शैडो ऑफ एक दूसरा क्या है, cast shadow of forty metre long on the ground, ये टावर है जिसकी छाया कितनी है, फोर्टी मीटर है, उसी टाइम पर फोर्टी मीटर है, तो उसकी हाइट बतानी है, उसकी हाइट बतानी है, तो let height of the tower is H, ठीक है। अब ये भी टावर है तो ये भी नाइन्टी डिग्री का है, और बोल रहा है कि सेम टाइम की बात कर रहा है, सेम टाइम की बात है, तो एंग मतलब यहाँ पे जैसे मान लो सूरज है जो भी है, तो इसका जो एंगल इसके साथ बनेगा वो ही एंगल इसका इसके साथ बनेगा, तो ये दोनों एंगल क्या होंगे, सेम होंगे। अब ये दो एंगल सेम होंगे तो दो ट्रायंगल के अंदर दो एंगल सेम होते ही वो दोनों ट्रायंगल क्या होंगे, सिमिलर होंगे, और सिमिलर होंगे तो उनके कोरस्पॉन्डिंग रेशियो का कोरस्पॉन्ड कोरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो क्या होगा, इक्वल होगा, कोरस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो यानी कि twelve upon H, twelve upon एच इक्वल टू क्या होगा, एट अपॉन फोर्टी, और ये इससे कैंसिल हो गया फाइव, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, एच इक्वल टू कितना आ गया, बारह पंजे साठ। तो उस टाइम पर, उस टाइम पे क्या टावर की हाइट कितनी है, सिक्सटी है। तो second option is correct option. Next question है, each exterior angle of a regular polygon of side ten is, तो साइड, साइड कितनी है अपने पास टेन है, और एक्सटीरियर एंगल बताना है, तो एक्सटीरियर एंगल को इसके लिए फॉर्मूला होता है side into angle equal to कितना होता है, थ्री सिक्सटी होता है एक्सटीरियर एंगल। लेकिन ये भी ध्यान रखना ये एंगल कौन सा होता है, एक्सटीरियर एंगल होता है, एक्सटीरियर एंगल। तो साइड तो अपने पास टेन है और ये अपने को एंगल अपने को फाइंड करना है ईच, ईच एक्सटीरियर एंगल, और वो कितना अपने पास थ्री सिक्सटी, तो एक्सटीरियर एंगल कितना होगा थ्री सिक्सटी अपॉन टेन। तो ईच एक्सटीरियर एंगल, ईच एक्सटीरियर एक एंगल कितने का होगा, थर्टी सिक्स डिग्री का होगा। तो ऑप्शन अपना का फर्स्ट ऑप्शन। टेन सेवेंटी फाइव की वैल्यू बतानी है, टेन सेवेंटी फाइव की वैल्यू बतानी है। तो टेन सेवेंटी फाइव के लिए आपको इसको लिखोगे फोर्टी फाइव प्लस थर्टी। अब लिखा हो टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला होता है, इसमें होता है tan forty five plus tan thirty upon one minus tan forty five और टेन थर्टी। टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू होती है वन प्लस टेन थर्टी की वैल्यू होती है वन अपॉन रूट थ्री, और इसका वन माइनस इसका होगा one upon root three. Root three LCM आ रहा है ऊपर नीचे, तो ऊपर नीचे रूट थ्री एलसीएम कट जाएगा, तो ये हो जाएगा रूट थ्री प्लस वन और ये आ जाएगा रूट थ्री माइनस वन, और इसमें भी एलसीएम रूट थ्री है, इसमें भी रूट थ्री एलसीएम है, दोनों कैंसिल हो गए। अब हम इसमें जो ऑप्शन करना है तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग इसको पहले रैशनलाइज करना पड़ेगा। तो इसको रैशनलाइज करें, रूट थ्री प्लस वन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करें, रूट थ्री प्लस वन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करें, तो ऊपर होगा रूट थ्री प्लस वन का होल स्क्वायर, तो होल स्क्वायर होगा तो इसका स्क्वायर क्या होगा three plus one plus two root three, और नीचे होगा A square minus B square यानी कि थ्री माइनस वन, तो होगा four plus two root three upon two. तो इसमें टू कॉमन आ रहा है ऊपर से, तो टू प्लस रूट थ्री और नीचे वाले टू से कैंसिल हो गया, तो ऑप्शन अपना है first option, first option is right answer. The number of total diagonal in a regular octagonal, regular octagonal में टोटल डायगोनल कितना होगा, टोटल डायगोनल, तो टोटल डायगोनल का फॉर्मूला होता है n into n minus one upon two minus n, ये फॉर्मूला होता है। नंबर ऑफ डायगोनल का फॉर्मूला ये होता है, इसमें एन की वैल्यू कितनी है, एट है, ऑक्टागोनल है, एन की वैल्यू एट है, तो एट, एट माइनस वन कितना होगा, seven upon two minus N की वैल्यू एट है, ये इससे कैंसिल हो गया फोर, ये हो जाएगा twenty eight, twenty eight minus eight, ये कितना आएगा ट्वेंटी, तो number of total diagonal is twenty, तो option is second option.
ऐसा एरिया ऑफ स्क्वायर, स्क्वायर का एरिया साइड क्यूब ये भी नहीं होगा, साइड इंटू डायगोनल ये भी नहीं होगा, डायगोनल स्क्वायर भी नहीं होगा। अब स्क्वायर का एरिया बात करें तो जैसे मान लो ये साइड ए है, ये साइड ए है, तो ये इसका डायगोनल क्या होगा, रूट टू ए होगा, रूट टू ए होगा। तो इसका एरिया होगा वन बाई टू डायगोनल का स्क्वायर होगा, वन बाई टू डायगोनल का स्क्वायर। तो इसका ऑप्शन आएगा आपका second option. Clear. Which of the set of three sides can can not be form a triangle, इनमें से कौन सी साइड ट्रायंगल की फॉर्म नहीं बना सकती। अब ट्रायंगल की फॉर्म बनाने के लिए आपके पास एक लॉजिक होता है कि दो साइड का सम तीसरी से ज़्यादा होना चाहिए, मिनिमम दो, दो साइड का सम। तो इसमें देखो इन दोनों को ऐड करेंगे थर्टीन, वो सेवन से ज़्यादा होता है, दो साइड का। इन दोनों को ऐड करेंगे थर्टीन, वो फाइव से ज़्यादा होता है। इन दोनों को ऐड करेंगे सात और पाँच बारह, वो सिक्स से ज़्यादा होता है। दो साइड का सम तीसरी से ज़्यादा। ऐसे इसमें करेंगे दो, कोई भी दो साइड का सम तीसरी से ज़्यादा होना चाहिए, दो साइड का सम तीसरी से ज़्यादा। लेकिन इसमें इन दो साइड का सम आठ और पाँच तेरह, ये इससे कम है, आठ पाँच तेरह, ये हो जाएगा एट प्लस फाइव, और ये आपके पास फिफ्टीन से क्या होता है, कम है। तो ये वाला केस में कभी भी ट्रायंगल नहीं बन सकता, इस केस में ट्रायंगल नहीं बन। बाकी हर केस में दो साइड का सम, जैसे यहाँ पे टू कितना रहा है थर्टीन, वो इलेवन से ज़्यादा है, सेवनटीन सिक्स से ज़्यादा है, ये हो जाएगा कितना सेवनटीन, ये सेवन से ज़्यादा है। क्लियर। तो हर केस में दो साइड का सम तीसरे से ज़्यादा है, लेकिन इस केस में नहीं हो रहा, तो इसका मतलब ये वाला ट्रायंगल कभी भी बन नहीं सकता। क्लियर। ए बी सी और D E F similar triangle है, ए बी सी और D E F similar triangle है। ये आ गया ए बी सी और सिमिलर, इनका रूप एक जैसा है, D E F. A B है nine point one, A B है अपने पास नाइन पॉइंट वन, डी ई कितना है नाइन पॉइंट फाइव है, और इसका पेरीमीटर डी ई एफ का पेरीमीटर कितना है, डी ई एफ का पेरीमीटर कितना है ट्वेंटी फाइव है, सॉरी सॉरी ये डी ई, ये डी ई ये है अपने पास सिक्स पॉइंट फाइव है। तो इनके पहले साइड का रेशियो देखिए, साइड का रेशियो क्या होगा nine point one upon six point five, तेरह से कट रहा है सेवन रेशियो फाइव है, मतलब इसकी और इसकी साइड का रेशियो सेवन रेशियो फाइव है। तो पेरीमीटर का रेशियो भी सेम रहेगा, पेरीमीटर का रेशियो तो perimeter of, perimeter of A B C और perimeter of D E F वो क्या रहेगा, वो भी कितना रहेगा सेवन रेशियो फाइव ही रहेगा। जो रेशियो साइड का रहेगा वही रेशियो क्या रहेगा, पेरीमीटर का रेशियो रहेगा। अब अपने को किसकी पेरीमीटर दे रखा है, डी ई एफ का पेरीमीटर दे रखा है, तो इसकी वैल्यू कितनी है ट्वेंटी फाइव है, और इसका पूछ रहा है तो perimeter of A B C, तो ये ट्वेंटी फाइव कहाँ जाएगा, ऊपर चला जाएगा, seven by five into twenty five, तो इससे कैंसिल हो गया फाइव, तो आंसर आएगा seventy thirty five, thirty five option आएगा, ऑप्शन is fourth.
इसका रूट कितना होगा, पॉइंट जीरो वन फोर, तो पॉइंट है दो छोड़ कर लग जाएगी यहाँ पे, और वन फोर का आपका रूट पता ही है कितना होता है, ट्वेल्व होता है, तो दो छोड़ का रूट होता है, आपको ऑप्शन आएगा इसमें first option. Clear. Sides of the triangle are three four five respectively, area of triangle form the line mid point joining the point. Three four five का आपका three four five, three four five का एक ट्रायंगल है, तो इनके मिड पॉइंट को ज्वाइन करने वाला है, मिड पॉइंट को ज्वाइन करने वाले ट्रायंगल का एरिया निकालना है, मिड पॉइंट के ज्वाइन करने वाले ट्रायंगल का एरिया निकालना है। और ये चारों ट्रायंगल है, ये मिड पॉइंट को ज्वाइन करने वाले ट्रायंगल के एरिया से ये चार ट्रायंगल बन जाएंगे, और चारों ट्रायंगल का एरिया क्या होगा, इक्वल होगा। अब ट्रायंगल का एरिया इक्वल होगा। अब क्या बोल रहा है, बड़े वाले ट्रायंगल का एरिया, अपने जो, जो ट्रायंगल है उसका एरिया होगा one by two three into four होगा, क्योंकि एक राइट एंगल ट्रायंगल है, राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया तो one by two base into height. अब ये क्या होगा, अपने को इसका निकालना है एरिया, इसका निकालना, तो ये इस टोटल का क्या होगा, वन फोर्थ होगा, टोटल का क्या होगा, वन फोर्थ होगा, इसलिए इसमें फोर का डिवाइड और हो जाएगा, फोर से फोर कैंसिल हो गया, तो आंसर होगा थ्री बाई टू होगा। तो मिड पॉइंट को ज्वाइन करने वाला जो ट्रायंगल बनेगा वो total total area of triangle का वन फोर्थ होगा, वन फोर्थ होगा तो ऑप्शन है three by two. Clear. In the figure ये टू रेशियो थ्री में है, then A B C बताना है। In the figure two ratio three में angle B A C, angle B A C ये वाला है टू एक्स और ए बी सी ये वाला कितना है, थ्री एक्स है। तो आपको बताना है एंगल ए बी सी, ये वाला एंगल बताना है। तो आपको पता है exterior angle is the sum of the two interior angle, concept होता है एक्सटीरियर, तो इन दोनों का सम इसके इक्वल होगा, तो क्या होगा, two x plus three x equal to कितना होगा, वन ट्वेंटी, तो फाइव एक्स इक्वल टू कितना होगा, वन ट्वेंटी, तो एक्स इक्वल टू कितना आएगा, पाँच दूना दस, मुझे दो पाँच होगा बीस, ट्वेंटी फोर आ गया। क्लियर है, ये आ गया एक्स की वैल्यू आ गया। अब आपको पूछ रहा है एंगल एबीसी पूछ रहा है, एंगल एबीसी कितना है, थ्री एक्स है, तो थ्री इंटू एक्स की वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी फोर, चौथी बात सेवेंटी टू आपका आंसर आ गया। Clear. What is the relation between mean mode median? Mean mode median में रिलेशन होगा, तो मीन मोड मीडियन में रिलेशन होगा आपका three median two mean plus mode, first option आपका राइट आंसर है। क्लियर। इन नंबर्स का मोड फोर है तो एक्स की वैल्यू बताओ। मोड क्या होता है, हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी, हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी जो जितनी ज्यादा बार आएगा वो क्या होगा, मोड होगा। अब यहाँ पे थ्री भी दो बार आ रहा है और फोर भी दो बार आ रहा है। अब मोड कितना, फोर होना चाहिए, तो इसका मतलब ये फोर कितनी बार आ जाएगा, तीन बार आ जाएगा, तब मोड कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, तो मोड तीन बार आ जाएगा, तो इसका मतलब ये वैल्यू कितनी होनी चाहिए, चार के इक्वल होनी चाहिए। तो हो गया x minus three equal to क्या होना, फोर होना, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, सेवन होगी। क्लियर है। तब ये, ये चार, चार तीन बार आ जाएगा, ये इसकी फ्रिक्वेंसी ज़्यादा हो जाएगी, तो एक्स की वैल्यू सेवन होगी, तो एक्स के लिए सेवन होगी तो यहाँ पे कितना आएगा, फोर आएगा, और फोर आने पर ये फोर आपका तीन बार हो जाएगा, ये हाईएस्ट फ्रिक्वेंसी हो जाएगी, तो इसका मोड फिर फोर होगा। तो ऑप्शन कौन सा आएगा, थर्ड ऑप्शन आएगा। Clear. What is the mode of the following data, इसके डाटा का मोड क्या होगा, तो वो ये जिसकी फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होगी वो ही मोड होगा। तो इनमें से हाईएस्ट फ्रिक्वेंसी कौन सी है, सोलह, तो मोड कितना होगा अपना, सेवन होगा, ना कि सोलह होगा, मोड अपना सेवन होगा। ये फ्रिक्वेंसी है, ऊपर है एक्स आई, तो मोड कितना होगा, सेवन होगा। The sum of the all interior angle of polygon is one six two zero, then number of side of the polygon. Sum of the all interior angle, sum of the all interior angle, इसका फॉर्मूला होता है n minus two into one eighty equal to होता है वन सिक्स टू जीरो। ये जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, एटीन नीचे आएगा, n minus two equal to होगा one sixty two upon eighteen. Nine से काट ले, नाइन से काटे, ये टू टाइम्स बार और एक नौ एक नौ, बचे कितने, सात नौ अंटा बहत्तर, सेवेंटी टू, और ये फिर से कट रहा है नाइन टाइम्स बार, तो एन के लिए कितनी आ गई, ये टू उधर जाके पॉजिटिव हो गया इलेवन, तो number of side is eleven, number of side is eleven, तो fourth option is right answer. A dice is throw once, एक डाइस को एक बार फेंकते हैं, then the probability of getting number is greater than four, चार से बड़ा नंबर आने की प्रोबेबिलिटी। एक डाइस पर टोटल आउटकम कितने होते हैं अपने पास, छह होते हैं, तो चार से बड़े नंबर कौन से होंगे, पाँच और छह होंगे, तो पाँच और छह कितने होंगे टोटल नंबर, दो, और टोटल आउटकम कितने होंगे, सिक्स, तो प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, वन बाई थ्री, तो option is second option is right answer. A dice is throw twice, एक डाइस को दो बार फेंकते हैं, तो टोटल आउटकम कितने होंगे, थर्टी सिक्स होंगे। एक डाइस को हम दो बार फेंकते हैं तो टोटल आउटकम कितने होंगे, थर्टी सिक्स होंगे। क्लियर है। Then the probability of getting doublet, doublet क्या होता है, डबलेट ये होते हैं one one two two three three four four, ये डबलेट होते हैं, फाइव फाइव सिक्स सिक्स, तो ये कितने हुए टोटल, सिक्स हो गए, टोटल कितने हुए सिक्स, तो favourable outcome is six, total outcome is thirty six. Clear. तो प्रोबेबिलिटी क्या होगी, one upon six, option is fourth option is right answer. Circumference of a circle is eighty eight, then its area. Circumference आपको दे रखा है सर्किल का, सर्कमफेरेंस का फॉर्मूला था two pi r equal to है एटी एट। यहाँ पे सोल्व करो, रेडियस निकाल लेते हैं, twenty two upon seven into r equal to eighty eight, ये फोर्टी फोर है, ये इससे कैंसिल हो गया two times bar, then r equal to कितना आ गया फोर्टीन, आर के लिए फोर्टीन आ गया। रेडियस सॉरी एरिया निकालना है, एरिया होता है pi r square, area of circle होता है पाई आर स्क्वायर, पाई के लिए twenty two upon seven, r के लिए fourteen into fourteen, fourteen into fourteen, ये इससे कैंसिल हो गया two, forty four into fourteen, forty four into fourteen, तो आपका ऑप्शन होगा इसमें दोनों मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स वन सिक्स आएगा, तो right answer is, right answer is six one six. Clear.
G is the centroid of triangle ABC, G is the centroid of triangle ABC. यहाँ पे जी क्या है, एबीसी का सेंट्रोइड है, ट्रायंगल एबीसी का सेंट्रोइड है। G is the centroid of triangle ABC. Then area of triangle BGC, BGC का एरिया क्या होगा? तो ये बीजीसी का एरिया इस टोटल का वन थर्ड होगा, क्योंकि इन तीनों का एरिया क्या होगा, इक्वल होगा। इन तीनों का एरिया क्या होगा, इक्वल होगा। तो area, area of BGC equal to होगा area of ABC upon three, one third होगा, क्योंकि तीनों का इक्वल है और इस टोटल का क्या होगा, वन थर्ड होगा। तो एबीसी का एरिया कितना है, फोर्टी एट है, फोर्टी एट अपॉन थ्री, तो इसका आंसर होगा सिक्सटीन। बीजीसी का एरिया क्या होगा, सिक्सटीन। तो second option is right answer. If the diagonal of square is double, square के डायगोनल को डबल कर दिया जाए तो उसका एरिया क्या होगा? डायगोनल, अगर स्क्वायर का डायगोनल का ये होता है फॉर्मूला, डायगोनल का डायगोनल का स्क्वायर, एरिया ये होता है, एरिया स्क्वायर का डायगोनल मतलब डायगोनल के फॉर्म में स्क्वायर का एरिया ये होता है। अब डायगोनल को डबल कर दे, डायगोनल को डबल कर दे तो डायगोनल को डबल कर दे तो हो जाएगा टू डी का होल स्क्वायर, तो एरिया कितना हो जाएगा, एरिया फोर टाइम्स हो जाएगा। यहाँ पे टू का स्क्वायर करने पर एरिया कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा four into one by two D square. तो एरिया क्या है, ये पहले वाले एरिया से फोर टाइम्स हो गया, पहला एरिया इतना ना था, अब डायगोनल को डबल कर दिया तो पहले वाले एरिया से क्या हो जाएगा, फोर टाइम्स हो जाएगा। तो option is, second option is right answer. Length and perimeter of rectangle are in the ratio. Length और perimeter of a rectangle, rectangle का लेंथ तो एल होती है, पेरीमीटर होता है two into L plus B, इन दोनों का रेशियो कितना है, फाइव रेशियो सिक्सटीन है। तो लेंथ और ब्रेड्थ का रेशियो पूछ रहा है, तो ये इससे कैंसिल हो गया, एट क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो हो जाएगा एट एल इक्वल टू होगा five L plus five B, तो इधर आके माइनस हो जाएगा, एट माइनस फाइव एल कितना होगा, three L equal to five B. तो एल अपॉन बी, लेंथ और ब्रेड्थ का रेशियो पूछ रहा है तो ये हो जाएगा five ratio three, five ratio three, third option is right answer. In a regular polygon exterior angle interior angle are in the ratio one ratio four. इसमें ध्यान से देखना, एक्सटीरियर एंगल को मैं एक्स मान लेता हूँ और इंटीरियर एंगल को मैं वाई मान लेता हूँ। एक्सटीरियर एंगल और इंटीरियर एंगल, ये पॉलीगन है, इस टाइप से जो भी पॉलीगन है, एक्सटीरियर एंगल को एक्स मान रहा हूँ और इंटीरियर एंगल, इन दोनों का रेशियो कितना है, वन रेशियो फोर है। Then the number of side, number of side of the polygon, polygon की नंबर ऑफ साइड क्या होगी, और इन दोनों एंगल का सम होता है वन एटी, इन दोनों एंगल्स का सम कितना होता है, वन एटी होता है। X plus Y equal to कितना होता है, वन एटी होता है। तो यहाँ से हम निकालेंगे वाई इक्वल टू क्या आ रहा है, यहाँ से फोर एक्स आ रहा है, तो वाई की जगह फोर एक्स रख दो, ये आ जाएगा four x equal to one eighty. तो फाइव एक्स इक्वल टू कितना होगा, वन एटी होगा। तो एक्स इक्वल टू कितना होगा, वन एटी अपॉन फाइव, तो ये इससे कैंसिल करेंगे कितना आएगा थ्री, और यहाँ पे आएगा three six thirty six. Thirty six क्या होगा इसका एक्सटीरियर एंगल, एक एंगल एक्सटीरियर एंगल कितना होगा थर्टी सिक्स होगा। अब होता है angle into side equal to होता है थ्री सिक्सटी। एक्सटीरियर एंगल है, एक्स अपना exterior angle, angle into side equal to three sixty होता है। तो एक एंगल कितने का आ गया थर्टी सिक्स का, साइड अपने से पूछ रहा है और इक्वल टू कितना होगा थ्री सिक्सटी, तो एन इक्वल टू क्या होगा थ्री सिक्सटी अपॉन थर्टी सिक्स, ये इससे कैंसिल हो गया टेन, तो नंबर ऑफ साइड कितने होंगे अपने पास टेन होगी। तो second option is right answer. Clear. If the length of the three sides of a triangle are eight six, then length of the median of the greatest side, greatest side की मीडियन क्या होगी? ये सिक्स एट और ये है तो इसकी लेंथ तो ये होगा सिक्स मान लो, ये एट मान लो, ये टेन मान लो। अब इसकी मीडियन निकालनी है तो इसका मीडियन ये होगा, ग्रेटेस्ट मीडियन आपका ये होगा, इसकी लेंथ चाहिए आपको, इसकी लेंथ चाहिए। अब मीडियन है, ये राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है, या अगर आप देखो ये राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है क्योंकि एट सिक्स और टेन का एक पेयर होता है राइट एंगल ट्रायंगल में। अब ये मीडियन है तो ये दोनों साइड इक्वल होगी क्योंकि ये मीडियन है, मीडियन सामने वाली साइड को क्या इक्वल पार्ट में डिवाइड करेगी। अब ट्रायंगल की एक प्रॉपर्टी, राइट एंगल ट्रायंगल में अगर ये दोनों इक्वल है तो ये ये भी इसके इक्वल ही होगा। तो ये क्या होगा, अब ये दोनों कितनी है, ये इक्वल होगी, ये दोनों कितनी होगी फाइव फाइव की होगी, तो ये भी कितना होगा फाइव ही होगा। Length of the median, length of the median ये भी फाइव होगा। राइट एंगल ट्रायंगल में ये तीनों इक्वल होंगे अगर ये मीडियन है तो। क्लियर। तो ये फाइव फाइव की होगी, टोटल टेन की है तो ये आधी आधी होगी पाँच पाँच की, तो इसके जो ये जो लेंथ ऑफ द मीडियन है वो भी कितना होगा फाइव होगा। क्लियर। तो आपका ऑप्शन होगा third option is right answer. Angle between the graph of the this and X axis, तो इसके लिए हम थोड़ा सा इसको ऐसा करेंगे, टू थर्टी नाइन को इधर ले जाएंगे तो हो जाएगा two thirty nine x plus five equal to हो जाएगा टू थर्टी नाइन वाई। अब इसमें टू थर्टी नाइन का डिवाइड करेंगे, टू थर्टी नाइन का डिवाइड करेंगे तो वाई इक्वल टू क्या होगा, टू थर्टी नाइन से डिवाइड करेंगे यहाँ पे एक्स हो गया प्लस और ये हो जाएगा five upon two thirty nine. अब जो एक्स के साथ जो मल्टीप्लाई होता है, एक्स के साथ इस केस में इस फॉर्म में कन्वर्ट करने के बाद जो एक्स के साथ जो मल्टीप्लाई होता है वो होता है टेन थीटा के इक्वल, टेन थीटा, और टेन थीटा के इक्वल कितना हो गया वन हो गया। और इसमें थीटा होता है उस लाइन का एक्स एक्स के साथ एंगल होता है, इसमें जो थीटा होता है उस लाइन का एक्स एक्स के साथ एंगल होगा। एंगल कितना होगा फोर्टी फाइव डिग्री। टेन थीटा की वैल्यू वन होती है, कहाँ पर होती है फोर्टी फाइव डिग्री पर, तो ये वाली लाइन एक्स एक्स के साथ फोर्टी फाइव डिग्री का एंगल बनाएगी। तो ऑप्शन होगा आपका third option is right answer.
The length of two chords is 8 centimetre, each two chord 8 centimetre की है। अब दो 8 सेंटीमीटर की है तो दोनों लाइनें क्या होगी, पैरेलल होगी। Length of the two chords of each centimetre, दोनों लाइनें क्या पैरेलल, 8 सेंटीमीटर की दोनों लाइन पैरेलल ले लेते हैं, ठीक है। डायमीटर कितना है, 10 है, इसका डायमीटर कितना है, 10 है, डायमीटर कितना है, 10 है, तो ये कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा। Then distance between the chord, chord के बीच का डिस्टेंस निकालना। अब ये 5 हो, ये 8 की है तो इससे परपेंडिकुलर लाइन, तो ये कितना हो जाएगी, 4 4 की हो जाएगी, ये 4 4 की हो जाएगी, तो ये कितना आ गया, 3 आ गया, ये कितना आ गया, 3 आ गया। अब ये 3 है तो ये भी कितना होगा, सेम डिस्टेंस पर होगा, ये भी कितना होगा, 3 होगा। 3 4 5 का एक पेयर होता है, टोटल डिस्टेंस कितनी हो गई, 6 हो गई। क्लियर? तो फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the length of the chord of a circle is equal to radius of the circle. Length of the chord of a circle is equal to radius of the circle. एक कॉर्ड की लेंथ उसकी रेडियस के इक्वल है, जैसे ये रेडियस ये आर है और इसका सेंटर यहाँ पर होगा, तो ये भी क्या है, आर है, और ये भी क्या होगी, रेडियस है, ये भी क्या है, आर है। एक कॉर्ड की लेंथ उसकी रेडियस के इक्वल है। तो angle which is chord subtend by the major segment, major segment पर कितना एंगल बनाएगा। अब ये तीनों आर है, तीनों आर है, तो ये इक्विलेटरल ट्रायंगल बन गया, तो ये वाला एंगल कितने का होगा, 60 का होगा। लेकिन एंगल सेंटर पर नहीं पूछ रहा, एंगल बोल रहा है मेजर सेगमेंट पर कितना एंगल बनाएगा। तो इसका ये वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पे ये करके ये आएगा, इस, इस मेजर सेगमेंट पर कितना एंगल बनाएगा, तो आपसे ये वाला एंगल पूछ रहा है, ये वाला एंगल, और ये वाला एंगल इस सेंटर पे बने हुए एंगल का क्या होता है, हाफ होता है, तो इसका आंसर आएगा 30। तो option is, first option is right answer. If an exterior angle of a cyclic quadrilateral is 50 degree, एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है जो भी है, इसका एक्सटीरियर एंगल कितना है, 50 का है, तो बोल रहा है then its interior angle opposite, interior opposite angle, ये वाला एंगल पूछ रहा है, तो ये 50 का है तो ये वाला एंगल कितना का होगा, 130 का होगा। अब ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है तो अपोजिट एंगल्स का सम 180 होता है। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का कॉन्सेप्ट होता है अपोजिट एंगल्स का सम 180 होता है, तो ये इसको 180 में से माइनस करेंगे तो ये वापस कितने का आ गया, 50 का आ गया। तो जिसका अपोजिट एंगल होगा वो कितना होगा, 50 डिग्री का ही होगा। Clear? If the orthocentre and centroid of a triangle are same, orthocentre जो 90 डिग्री पर डालता है और सेंट्रोइड जो सेम है, तो ट्रायंगल कौन सा है, स्केलन ट्रायंगल नहीं हो सकता, राइट एंगल ट्रायंगल भी नहीं हो सकता, ऑब्ट्यूज ट्रायंगल भी नहीं हो सकता, ऑर्थोसेंटर और सेंट्रोइड एक जगह ही है तो उसका मतलब वो इक्विलेटरल ट्रायंगल के केस में ही है। तो first third option is right answer.
Orthocentre of a right angle triangle is, right angle triangle का ऑर्थो सेंटर, ऑर्थो सेंटर का मतलब सामने वाली साइड को 90 डिग्री पर जाके इंटरसेक्ट करे, तो 90 डिग्री पर इंटरसेक्ट करेगा तो ये क्या होगा, ये यही पॉइंट होगा। तो outside the triangle at the right angular vertex, तो इसका ऑप्शन आएगा राइट एंगुलर वर्टेक्स। तो राइट एंगुलर वर्टेक्स के ऊपर ही इसका वो होगा, क्या बोलते हैं, ऑर्थो सेंटर होगा, तो इसका ऑप्शन होगा सेकंड। पी की वैल्यू 999 है तो इसकी वैल्यू बताओ, तो इसको हम क्या करेंगे, अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये हो जाएगा P cube plus three P square plus three P और प्लस वन, और इसके बाहर क्या है, क्यूब रूट है, बाहर क्या है, क्यूब रूट है, तो ये हो जाएगा पी प्लस वन का होल क्यूब हो जाएगा, और उसके बाहर क्या है, क्यूब रूट है, ये दोनों कैंसिल हो गए, पी प्लस वन आ जाएगा। पी की वैल्यू रख दो यहाँ पे, पी की वैल्यू कितनी है, nine nine one nine plus one, तो थाउजेंड इसका आंसर होगा। First option is right answer. इसके नो सॉल्यूशन है, has no solution then the value of K, K की वैल्यू क्या होगी, इसका कोई हल नहीं है तो के की वैल्यू क्या होगी, कोई हल नहीं है तो इसका मतलब ये दोनों लाइनें क्या है, पैरेलल है, ये दोनों लाइनें इंटरसेक्ट नहीं करेगी। तो इसका कॉन्सेप्ट ये होता है, इसका और इसका रेशियो मतलब टू अपॉन सिक्स और इन दोनों का वाई कोफिशिएंट का रेशियो माइनस के अपॉन ट्वेल्व है, इन दोनों का रेशियो क्या होगा, इक्वल होगा। पहले लाइन का कॉन्सेप्ट होता है, इनका एक्स का कोफिशिएंट, इसका एक्स का कोफिशिएंट का रेशियो, इसका वाई का कोफिशिएंट, इसका वाई का कोफिशिएंट का रेशियो इक्वल होता है। क्लियर है? तो इससे कैंसिल हो गया थ्री, ट्वेल्व ऊपर आएगा तो माइनस के इक्वल टू होगा ट्वेल्व अपॉन थ्री, तो ये इससे कैंसिल हो गया फोर, देन माइनस इधर चला जाएगा, के इक्वल टू क्या आएगा, माइनस फोर आएगा। क्लियर? तो first option is right answer. Clear? Thank you.